अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप ठीक ठाक होगे, मज़े में होगे और तगड़े तरीके से पढ़ाई कर रहे होगे। क्लास 11 Physics की डिटेल लेक्चर सीरीज चल रही है। जो चैप्टर हम डिस्कस कर रहे हैं that is circular and rotational motion. आज हमारा है लेक्चर नंबर 16। आज के लेक्चर में हमने पढ़ना है फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या होती है, Gravitational Acceleration किस बला का नाम है, किन पैरामीटर्स पे डिपेंड करती है, अगर आप अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते हो तो g का वैल्यू क्या होगा, कैसे कैलकुलेट करेंगे, अगर सरफेस ऑफ अर्थ से नीचे जाते हो यानी डेप्थ कवर करते हो towards the centre of earth तो variation in the value of g को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। साथ ही साथ जो अर्थ का शेप है वो किस तरह से असरअंदाज होता है g का वैल्यू को चेंज करने में। g से मुराद यहां पे Gravitational Acceleration है। पढ़ते जाएंगे, सारे कॉन्सेप्ट बिल्ड होते जाएंगे। साथ ही साथ बच्चे इस टॉपिक से जितनी तरह के क्वेश्चंस हमारे माजी में पास पेपर्स में पूछे जा चुके हैं वो सब भी आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर रहे होंगे। बच्चे इस लेक्चर की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से करना कि variation in the value of g का कॉन्सेप्ट ना सिर्फ जो आगे हमने सैटेलाइट की कहानी पढ़नी है उसमें काम आएगा, अपेरेंट वेट में काम आएगा, आर्टिफिशियल ग्रेविटी में काम आएगा, बल्कि जो हम प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ के आए हैं वहां आपने रेंज की, हाइट की, टाइम ऑफ फ्लाइट की इक्वेशंस पढ़ी होंगी, उनमें भी g का फैक्टर आ रहा होता है। सिमिलरली जब हम आगे चल के ऑसिलेशन या सिंपल हार्मोनिक मोशन वाला पार्ट पढ़ेंगे वहां सिंपल पेंडुलम आता है, उसके अंदर भी g का फैक्टर आता है। कोनिकल पेंडुलम का जब टाइम पीरियड ड्राइव किया जाता है उसके अंदर भी g का फैक्टर आता है। मतलब बहुत सारे जगहें ऐसी हैं ये वाला कॉन्सेप्ट उनके साथ मिलकर फ्रेम होता है। यानी कि जब मैंने आपको बताया था ना ECAT MDCAT के अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं तो क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ टॉपिक्स होते हैं। तो ये variation in the value of g का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छे से बाकी सारे क्वेश्चंस के साथ मिलकर फ्रेम हो रहा होता है। ठीक है, तो आसान सा टॉपिक है, बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक जाके इसको पढ़ेंगे। हेडिंग लगा लो अपने पास, variation in the value of g. मेरा नाम Bilal Zia है और ये मेरा और आपका एक छोटा सा प्यारा सा प्लेटफॉर्म है जहां पर हम 11 और 12 की Physics पढ़ रहे हैं। ठीक है, अच्छा बच्चे, हम लोगों ने <clears throat> सबसे पहले ये देख लेते हैं कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या चीज़ है, फिर आते हैं Gravitational Acceleration पे। तो हमने लेक्चर नंबर 15 में, इससे प्रीवियस लेक्चर में न्यूटन भैया का एक कानून पढ़ा था। न्यूटन साहब कहते हैं कि दुनिया में हर दो ऑब्जेक्ट्स के दरमियान में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करती है जिसको आप इस फॉर्मूले से कैलकुलेट कर सकते हो। यानी कि अगर कोई दो ऑब्जेक्ट्स हैं, एक का मास है m1, एक का मास है m2 और इनके दरमियान का डिस्टेंस है r, तो इनके दरमियान में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करेगी that is given by this equation F equal G M one M two divided by R square. सही हो गया।
अगर मेरा बेटा मान लो ऐसे आपके पास दो ऑब्जेक्ट है, एक आपके पास प्लेनेट है, मैंने कह दिया इस प्लेनेट का नाम क्या है, अर्थ है, जिसके ऊपर हम मौजूद हैं। एक आपके पास ऐसे मैं हूं जो कहां मौजूद है, अर्थ के सरफेस पे। मेरा मास एम वन, अर्थ का मास एम टू, तो हम दो ऑब्जेक्ट्स हो गए। हम दोनों के दरमियान में यकीनन यहां पे कुछ डिस्टेंस होगा, यहां से लेके यहां तक का कुछ डिस्टेंस होगा मुझ में और अर्थ के सेंटर में, ऐसे ही है। तो हम दोनों के दरमियान में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करेगी, इसको हम कहते हैं फोर्स ऑफ ग्रेविटी। तो फोर्स ऑफ ग्रेविटी कोई नई फोर्स नहीं है, ये जो आपने पढ़ी थी ना ग्रेविटेशनल फोर्स, ये जो आपने पढ़ी थी ग्रेविटेशनल फोर्स, अगर यही ग्रेविटेशनल फोर्स आप कैलकुलेट करो किसी प्लेनेट और ऑब्जेक्ट के दरमियान में जो उस प्लेनेट की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर है, तो वही फोर्स कहलाती है फोर्स ऑफ ग्रेविटी। नॉर्मली हम कहते हैं वो ताकत जो अर्थ अप्लाई करता है किसी बॉडी पे, दैट इज वेट या फोर्स ऑफ ग्रेविटी। क्योंकि जाहिर है हम किस प्लेनेट पर रहते हैं, अर्थ पे रहते हैं, तो सर किसी और प्लेनेट की फोर्स ऑफ ग्रेविटी हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, अभी देखेंगे आगे चल के, मून पे भी कैलकुलेट करेंगे, जुपिटर पे भी कैलकुलेट करेंगे, माजी के दो क्वेश्चन है, ठीक है। तो वंस अगेन जल्दी से सम अप कर लें, बेसिक सी बात, फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या है? अर्थ जब किसी बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई करेगा, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अर्थ और बॉडी के दरमियान में एग्जिस्ट करती है, उसे हम क्या कह रहे हैं, फोर्स ऑफ ग्रेविटी। समझ आ गई? अच्छा, अगर मुझे फोर्स ऑफ ग्रेविटी यहां से कैलकुलेट करनी हो इस केस के अंदर, तो force of gravity F G will be equal to G M one, मेरा मास मैंने मान लिया capital M, M E divided by R E का स्क्वायर। आर ई क्या है? अर्थ के सेंटर से यहां तक का फासला जहां पे मैं खड़ा हूं और मैं सरफेस के ऊपर ही हूं, ठीक है। ये जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी है इसी को हम वेट कहते हैं, और वेट का फॉर्मूला क्या होता है, M into G. This will be equal to G M M E divided by R E का स्क्वायर। एक एम से एक एम मर गया, हमारे पास जी का वैल्यू क्या आ रहा है, G M E divided by R E का स्क्वायर। ये जो जी है ना मेरा बेटा, ये चीज, ये जी, ये कहलाता है हमारे पास Gravitational Acceleration. Sir Gravitational Acceleration क्या होती है बच्चे? न्यूटन का सेकंड लॉ रिवाइज करो जल्दी से। न्यूटन अपने सेकंड लॉ में क्या कहता है, किसी बॉडी पे फोर्स लगेगी तो बॉडी के पास क्या आएगा, एक्सेलरेशन आएगा। जिस डायरेक्शन में फोर्स लगेगी उसी डायरेक्शन में क्या होगा, एक्सेलरेशन आएगा। तो अभी तक आपने ये देख लिया कि अगर अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर, इससे परेशान नहीं होना सर, आप अर्थ कह रहे हैं कि बाकी प्लेनेट की फोर्स ऑफ ग्रेविटी नहीं होती, होती है, हम अभी बात किसकी कर रहे हैं, अर्थ की। तो अगर अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर कोई ऑब्जेक्ट मौजूद है तो अर्थ उसे पुल कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है, वो ऑब्जेक्ट भी अर्थ को पुल कर रहा है।
लास्ट लेक्चर में भी ये बात हुई थी, अर्थ जितनी ताकत ऑब्जेक्ट पे लगा रहा है, ऑब्जेक्ट उतनी ताकत अर्थ पे लगा रहा है, लेकिन अर्थ का मास ज्यादा है इसलिए अर्थ कहीं नहीं जाएगा, ऑब्जेक्ट अर्थ की तरफ खिंचा चला आएगा। तो वंस अगेन, जो कोई ऑब्जेक्ट अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर मौजूद है, अर्थ उसके ऊपर एक पुलिंग एक्शन कर रहा है, एक फोर्स अप्लाई कर रहा है, वो क्या कहला रही है? Force of gravity. तो अगर किसी ऑब्जेक्ट को ड्रॉप कर दिया जाए, मान लो ये मार्कर है, इसे मैंने छोड़ दिया, तो जो मार्कर ऊपर से नीचे आ रहा है, ये नीचे क्यों आ रहा है? Due to force of gravity, Newton का सेकंड लॉ, फोर्स लगेगी तो बॉडी के पास एक्सेलरेशन आएगी। अर्थ के फोर्स ऑफ ग्रेविटी के नतीजे में जो बॉडी के पास एक्सेलरेशन आती है उसे हम कहते हैं Gravitational Acceleration. पॉइंट समझ में आ गया? बिल्कुल सिंपल। फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या है? Force applied by earth. Earth क्या चाहता है? अपने सेंटर की तरफ बॉडी को लेकर आना। कितनी एक्सेलरेशन से? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से। तो ये जो Gravitational Acceleration है ये आपके पास कितनी हो गई? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये ध्यान में रखना, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर कहां पे है? At the surface of earth. तो सर सरफेस ऑफ अर्थ पे अगर बॉडी नहीं होगी, ऊपर होगी या नीचे होगी, तो क्या चेंज होगी? बिल्कुल चेंज हो जाएगी। लेक्चर का नाम क्या है? Variation in the value of g. इसी में तो वेरिएशन पढ़ रहे हैं। ये तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, इसका वैल्यू तो चेंज होने वाला नहीं है। 6.673 power minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर। सही हो गया। अच्छा, अब हमारे पास ये जो Gravitational Acceleration है ये कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी के पास मैग्नीट्यूड के साथ साथ क्या होता है? डायरेक्शन होता है। तो भैया इसका डायरेक्शन कहां होगा? Towards the centre of earth. इसका डायरेक्शन कहां होगा? Towards the centre of earth. अपने पास कॉपी में अच्छे से नोट बना के लिखेंगे इसको। लेकिन सर हमें जो है वो एक टीचर ने पढ़ाया था कि इसका डायरेक्शन होता है डाउनवर्ड, तो बिल्कुल सही है, कोई मसला नहीं है। क्यों भाई? देखो इसलिए, देखो बच्चे इसलिए कि अगर ये अर्थ है, मान लो ये अर्थ है, समझना ये अर्थ है, अगर मैं यहां से किसी ऑब्जेक्ट को ड्रॉप कर दूं तो भाई साहब ये ऑब्जेक्ट ऐसे ऊपर से नीचे फ्री फॉल करता हुआ आएगा, हाँ या ना? यही है ना अर्थ का सेंटर। तो direction towards the centre of earth है या क्या है? डाउनवर्ड है। पॉइंट समझ आ रहा है? या क्या है? डाउनवर्ड है। लेकिन अगर किसी ऑब्जेक्ट को यहां से फ्री फॉल करेंगे तो वो ऑब्जेक्ट ऐसे नीचे नहीं जाएगा, वो ऐसे जाएगा ऊपर की तरफ, towards the centre of earth. खुद सोचो, अर्थ ऐसी गोल मटोल सी है, आप ऐसे अर्थ के ऊपर हो, अर्थ अपने एक्सिस के गिर्द रोटेट कर रहा है, ऐसा तो नहीं होता ना, ये आपका घर है, जब अर्थ रोटेट करते करते ऐसे नीचे आया तो आपका घर नीचे से नीचे निकल गया, क्योंकि फोर्स ऑफ ग्रेविटी तो नीचे लग रही थी। ऐसा नहीं होता। फोर्स ऑफ ग्रेविटी कहां लगती है? Towards the centre of earth.
ये इससे पिछले लेक्चर में यही बात हमने की थी, जो न्यूटन का फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन है वो एक्ट करती है along the line joining the centre of the bodies. तो जो ए बी को अपने पास बुला रहा है, अपने सेंटर की तरफ पुल कर रहा है, बी ए को अपने पास बुला रहा है, अपने सेंटर की तरफ पुल कर रहा है। तो कॉन्सेप्ट का फील लो, पॉइंट समझ आ गई ये बात। तो फिर इसको डाउनवर्ड क्यों कहते हैं? इसलिए कि हम बाय डिफॉल्ट अपने आप को हमेशा अज्यूम करते हैं कि हम अर्थ के सरफेस पे ऊपर की तरफ हैं। हम अपने आप को हमेशा मानते हैं कि हम यहाँ हैं। जब आप यहाँ हो तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट को फेंकोगे तो वैसे आपको डाउनवर्ड ही जाता हुआ नजर आएगा। अगर आप एक्चुअल में यहाँ हो तो भी वो ऐसे नजर आएगा। तो आपको ये अपवर्ड क्यों नहीं लग रहा? क्योंकि भाई आप भी तो ऐसे ही हुए हुए हो यहाँ पे। पॉइंट समझ आ रहा है? ये आप हो, आपके लिए तो ये भी आपको क्या दिख रहा होगा, डाउनवर्ड दिख रहा होगा। पॉइंट समझ आ गया। चलो जल्दी से कहानी को समअप करते हैं। जितनी बात अभी तक हमने करी बिल्कुल बेसिक सी बात करी है, कोई नया काम नहीं सीखा। हमने अभी तक ये देखा कि भैया फोर्स ऑफ ग्रेविटी हमारे पास क्या है, जब अर्थ किसी भी बॉडी को ऊपर फोर्स लगाता है towards the centre of earth, that pulling force is termed as force of gravity, या इसको हम वेट ऑफ द बॉडी भी कहते हैं। और इसको हम कैलकुलेट किससे करते हैं, W इक्वल्स एम जी से कैलकुलेट करते हैं। फिर हमने देखा Gravitational Acceleration क्या है, अर्थ के फोर्स ऑफ ग्रेविटी लगाने के नतीजे में जो ऑब्जेक्ट फ्री फॉल करता है, under the action of gravity गिरता है, तो वो जो एक्सेलरेशन एक्वायर करता है उसे आप कहते हो Gravitational Acceleration, and that is 9.8 metre per second square at the surface of earth. Surface से ऊपर कम होगी, नीचे जाते हुए भी कम होगी, वो देखेंगे अभी, ठीक है। फिर हमने माना स्ट्रिक्टली स्पीकिंग ये वेक्टर क्वांटिटी है और इसका यूनिट हमारे पास क्या है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अगर डायमेंशन की बात करेंगे तो मीटर की डायमेंशन एल और ये हो गई आपके पास टी माइनस टू, ठीक है। एक्सेलरेशन है, rate of change of velocity है, तो डायमेंशन वही होगी जो लीनियर एक्सेलरेशन की होती है। इसका डायरेक्शन कहां है, towards the centre of earth. हमेशा force of gravity and gravitational acceleration, direction is towards the centre of earth. हम डाउनवर्ड क्यों कहते हैं? क्योंकि हमें हमेशा लगता है हम यहां पर मौजूद हैं, इसलिए हमारे लिए वो डाउनवर्ड है। एक्चुअल में अगर यहां से भी देखेंगे तो वो आपको डाउनवर्ड ही लगेगा, बाहर वाले फ्रेम से देख रहे हो तो वैसे अपवर्ड है, यहां से देखोगे, यहां किसी ऑब्जेक्ट को फ्री फॉल कराओगे तो वो भी ऐसे toward the centre of earth आ रहा होगा, आप यहां पे ऐसे होगे तो आप अगर अर्थ के फ्रेम से देखोगे तो आपको हमेशा वो डाउनवर्ड लगेगा, बाहर वाले फ्रेम से देख रहे हो तो ये लेफ्ट जा रहा है, यहां पे राइट जा रहा है, डाउन अप। पॉइंट समझ में आ गया? आप तो ऐसे अर्थ के साथ साथ घूम रहे हो ना भैया, यहां पे आप ऐसे हो, ठीक है। तो हमने इतनी बात अच्छे से डिस्कस कर ली, ये पॉइंट क्लियर हो गया ना सारा, ठीक है। फिर हमने हमारी गोल्डन इक्वेशन पढ़ी कि हम जो Gravitational Acceleration का फॉर्मूला पढ़ते हैं that is G M E divided by R E का स्क्वायर। अपने पास कॉपी में नोट करना, ये Gravitational Acceleration का फॉर्मूला है for the surface of earth. किसके लिए है ये? For the surface of earth. Gravitational Acceleration यहां पे किन पैरामीटर्स पे डिपेंड कर रही है आपको नजर आ रहा है। एक डिपेंड कर रही है एम ई पे, एक डिपेंड कर रही है आर ई पे। अब ये बात शुरू में समझना थोड़ा मुश्किल होता है, सर एम ई से मुराद है mass of earth which is a constant, तो कैसे डिपेंड कर रही है? आर ई से मुराद है radius of earth which is a constant, तो कैसे डिपेंड कर रही है? तो अगर ऐसा कुछ आ रहा है जहन में तो मास ऑफ अर्थ लिख के उसे काटना, R E radius of earth लिख के उसे काटना, ताकि ये समझ में आ जाए यहां एम ई से मुराद मास ऑफ अर्थ नहीं है, एम ई से मुराद इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ है, आर ई से मुराद रेडियस ऑफ अर्थ नहीं है, आर ई से मुराद डिस्टेंस है, सेंटर से लेके उस पॉइंट तक का फासला जहां पे जी कैलकुलेट किया जा रहा है। लिख लो इसको, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, पूरा लेक्चर इन्हीं दो पॉइंट्स के इर्द गिर्द घूमेगा। एम ई से मुराद क्या है? इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ, क्या है, कैसे है, सब आ जाएगा। आर ई से मुराद क्या है? डिस्टेंस, कहां से? सेंटर ऑफ अर्थ से लेके उस पॉइंट तक का फासला जहां पे आपने जी का वैल्यू कैलकुलेट किया है। अब देखो ये यहां पे आर ई क्यों आ रहा है, इसलिए कि मैंने अभी सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर जी निकाला था, तो सेंटर से, ये है सेंटर, ये है सरफेस, तो सेंटर से सरफेस तक का फासला कितना है? आर ई, तो यहां पे आर ई आ रहा है। अगर ये वाला पॉइंट मैं कुछ हाइट एच ऊपर जाके लेता इस पॉइंट पे, अगर मैं इस पॉइंट पे जी का वैल्यू कैलकुलेट करूंगा तो पहली बात तो मैं उसे जी नहीं कहूंगा, जी प्राइम कहूंगा, क्योंकि जी आप सिर्फ उसको कहते हो that is gravitational acceleration at the surface of earth. ये बुजुर्गाने फिजिक्स स्टैंडर्ड बना गए हैं, ठीक है। तो जी प्राइम अगर आप यहां पे कैलकुलेट करोगे तो यहां पे जो इक्वेशन बनेगी that is R E plus H का whole square, R E plus H का होल स्क्वायर। ये, ये क्या चीज है? Distance from the centre of earth to the point जहां पे जी कैलकुलेट करना है। ये क्या है? Effective mass of earth. Point clear हो गया, समझ आती है। तो Gravitational Acceleration किसी भी पॉइंट पे दो पैरामीटर पे डिपेंड करती है, एक इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ कितना है, दूसरा सेंटर से उस पॉइंट तक का फासला कितना है। जब तक आप सरफेस से बाहर बाहर हो effective mass of earth change होने वाला नहीं है, जब अंदर आएंगे तो effective mass of earth change होगा, वो भी डेप्थ की कहानी पढ़ते हुए पढ़ लेंगे। इतना हिस्सा कॉपी कर लो, एक सवाल समझते हैं और आगे चलते हैं। भैया ये वाला पॉइंट जो आखिर में बताया था ये वाला अच्छे से फील कर लेना। हम हमेशा डाउनवर्ड क्यों कहते हैं? क्योंकि आपके लिहाज से हमेशा जी का वैल्यू डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है। आप यहां से देखोगे डाउनवर्ड, अगर मैं यहां पर भी हूं तो मुझे थोड़ी पता है मैं यहां पर हूं, वो तो बाहर से अगर कोई मुझे बंदा स्पेस के फ्रेम से ऑब्जर्व कर रहा है तो उसे लगेगा कि मेरा सर वहां पे, मैं ऐसे उल्टा खड़ा हुआ हूं, तो उसके लिए लेफ्ट साइड होगा। मेरे लिए तो ये स्टिल क्या है डाउनवर्ड, क्योंकि मेरे हाथ से बॉडी नीचे जा रही है, मेरे हाथ से बॉडी नीचे जा रही है। पॉइंट समझ में आ रहा है? ये वजह है, एक्चुअल में ये है gravitational acceleration will always act towards the centre of earth. Point समझ में आ रहा है? ये क्यों कहते हैं कि ये अपना ये, अ, डाउनवर्ड है? वो इसलिए कि आपके फ्रेम के लिहाज से हमेशा डाउनवर्ड सेंटर ऑफ अर्थ है। मेरे फ्रेम के लिहाज से जब भी देखोगे सुबह में, रात में, शाम में, दोपहर में, तो नीचे की तरफ जाएंगे तो सेंटर ऑफ अर्थ की तरफ आ जाएंगे, ठीक है। चलो मेरा बच्चा अब एक सवाल करते हैं और सवाल के बाद कहानी को आगे लेके चलते हैं। आपको कहा जा रहा है आज के लेक्चर का question number 1, calculate <clears throat> Gravitational acceleration at the surface of planet Jupiter. आपने जुपिटर के सरफेस के ऊपर Gravitational Acceleration कैलकुलेट करनी है, where diameter of the Jupiter is, where diameter of the Jupiter is 11 times that of Earth. Jupiter का जो डायमीटर है वो अर्थ के मुकाबले में क्या है, 11 गुना है। And mass of Jupiter is 318 times that of Earth. ठीक है, 318 टाइम्स that of earth. ये सवाल माजी में NED यूनिवर्सिटी के 2015 जो मेरा वाला साल था उसके अंदर पूछा गया है। ऑप्शंस थे 3.63 times of g, 2.63 times of g, 1.63 times of g, 4.63 times of g। Video को पॉज करें और सवाल को अटेम्प्ट करें। ठीक है, चलो चलो भैया देखो क्या कहता है। हमें ये बात पता है किसी भी प्लेनेट एक्स के ऊपर, मान लो कोई प्लेनेट एक्स है, वहां पे Gravitational Acceleration का वैल्यू आप इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करते हो, ऐसा ही है। ग्रेविटी ये सरफेस का फॉर्मूला है, जाहिर सी बात है। कहां पे किसी भी प्लेनेट एक्स के सरफेस के ऊपर अगर आपने Gravitational Acceleration निकालनी है तो Gravitational Acceleration at the surface of planet X is equal to g, g तो वही होगा universal constant, M x mass of that planet X effective वाला, distance from the centre to the surface यानी कि radius of that planet X, सही हो गया। अब मुझे क्या करना है भाई, जुपिटर के लिए काम करना है, तो जुपिटर की Gravitational Acceleration, तो भाई ये आ जाएगा M J divided by R J का स्क्वायर, सही हो गया। और मुझे ये पता है कि अर्थ के सरफेस के ऊपर अगर मुझे Gravitational Acceleration कैलकुलेट करनी है तो फॉर्मूला है g equal G M E divided by R E का स्क्वायर, और ये g का वैल्यू भी मुझे पता है 9.8 metre per second square at the surface of earth. अब देखो क्या क्या रहा है, सरफेस ऑफ जुपिटर पे आपने निकालनी है, diameter of Jupiter is 11 times that of earth. जो जुपिटर का डाया है ये अर्थ के डाया के मुकाबले में 11 गुना ज्यादा है। हम पहले भी ये बात देख चुके कि अगर डायामीटर 11 टाइम ज्यादा है तो ये बात तय है कि जो रेडियस होगा ये भी क्या होगा, 11 टाइम ज्यादा होगा। देखो फिर समझ लो, सपोज कर लो आपके पास ये एक सर्कल है, इस सर्कल का रेडियस है 2, इसका डाया कितना होगा, डाया होगा इसका 4, रेडियस कितना है 2, तो डाया कितना हुआ 4। अगर मैं एक और सर्कल बनाऊं, इस सर्कल का रेडियस है 8, तो डाया कितना होगा? 16, क्योंकि डाया रेडियस का ट्वाइस होता है। Circle number 1 radius 2 dia 4, circle number 2 radius 8 dia 16। अब आप मुझे बताओ, इस सर्कल से इस सर्कल में आते हुए अगर मैं आपसे पूछूं रेडियस कितने गुना चेंज हुआ, रेडियस कितने टाइम चेंज हुआ, तो आप बोलोगे 4 टाइम्स। कैसे निकाला? Final radius divided by initial radius, तो 8 अपॉन 2 is 4, 4 Guna change हुआ, 2 को 4 से मल्टीप्लाई करो 8 बनेगा, 4 गुना चेंज हुआ, बेहतरीन हो गया। यानी कि इस सर्कल के मुकाबले में इसका रेडियस 4 गुना ज्यादा है। आप जरा नोट करो, डाया कितने गुना चेंज हुआ, वो भी 4 गुना चेंज हुआ। इसका डाया 4, इसका dia 16, final diameter divided by initial diameter, तो 16 अपॉन 4 इज 4, यानी कि डाया भी कितना चेंज हुआ, 4 टाइम्स चेंज हुआ। समझ आ गया? इसका मतलब जितने टाइम्स रेडियस बढ़ता है डायामीटर भी उतने टाइम्स बढ़ता है। ठीक है, देखो डी का फॉर्मूला क्या होता है, टू are. तो अगर आप रिलेशन निकालोगे डी और आर की तो ऐसे आती है, D is directly proportional to R. तो जितने टाइम्स are बढ़ेगा उतने टाइम डी बढ़ेगा। तो अगर डायामीटर जुपिटर का 11 गुना ज्यादा है तो रेडियस भी जुपिटर का 11 गुना ज्यादा होगा। सही है भाई, वैल्यू पुट कर दो आगे यहाँ पे। जी मास ऑफ जुपिटर कितना दिया हुआ है, 318 टाइम्स that of earth. तो मास ऑफ जुपिटर हो गया 318 times the mass of earth upon में R J, R J is radius of Jupiter, this is 11 times the radius of earth. ऊपर क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा, सही है। अब G M E divided by, अगर मैं स्क्वायरिंग कर दूंगा तो ये बनता है 121 मल्टीप्लाई बाय आर ई का स्क्वायर, और ये क्या आ गया मेरे पास 318 हो गया, सही। अगर इसको मजीद सिंप्लीफाई करते हैं तो G M E divided by R E का square multiply by 318 divided by 121, ठीक है। अब आप नोट करो G M E upon R E square, G M E upon R E square, ये किसके बराबर हो गया, जी के बराबर हो गया। यानी कि ये क्या बनता है, G prime will be equal to G multiply by 318 divided by 121। इसको अगर मैं 11 के टेबल से सॉल्व करता हूं, 11 11 ज़ा होता है मेरे पास 121, 11 2 ज़ा मेरे पास होता है 22, 31 में से 22 गया तो 9 बचा, 98 आ रहा है, सही है। 11 8 ज़ा मेरे पास होता है 88, 98 में से 88 गया तो 10 बचा, 10 के आगे 0 लगा दिया। 11 9 ज़ा होता है मेरे पास 99, सही है, आगे जाने की जरूरत नहीं है। अब 11 से मजीद काट लो, 11 2 ज़ा होता है मेरे पास 22, 28 में से 22 गया तो 6 बचा, यहां आ गया, डेसिमल लगा देंगे। 11 6 ज़ा मेरे पास होता है 66, 69 में से 66 गया तो 3 बचा, 0 आ जाएगा। 11 2 ज़ा मेरे पास होता है 22, सही है, आगे जाने की जरूरत नहीं है। 2.62 जी, यानी कि मेरे पास जी प्राइम कितना आ रहा है बच्चे, 2.62 जी। देखो ऐसा कोई ऑप्शन है 2.62 जी, पॉइंट समझ में आ गया भाई।
अभी हो सकता था वो यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ जी देने के बजाय एग्जैक्ट वैल्यू में पूछ लेता, तो भाई एग्जैक्ट वैल्यू में पूछता तो कैसे निकालते? आप बोलते G prime will be equal to 2.62 multiply by 9.8, या अगर विदाउट कैलकुलेटर कर रहे हो डायरेक्ट 10 से मल्टीप्लाई करते 26.2 के करीब करीब जो भी आंसर होता वो आपका करेक्ट ऑप्शन बन जाता। तो एक सवाल हो गया हमारा। इससे मिलते जुलते दो सवाल जो माजी में कुछ और यूनिवर्सिटीज में आए हुए वो मैंने आपके होमवर्क नोट्स में इंक्लूड करे, उनको आप देखना, कॉपी कर लो। आगे चलते हैं, चलते हैं बच्चे अब अपने मेन टॉपिक की तरफ, variation in the value of G. पहले पढ़ेंगे with respect to altitude, then पढ़ेंगे विद रिस्पेक्ट टू डेप्थ। हमने ये चीज़ देख ली, किसी भी पॉइंट के ऊपर Gravitational Acceleration की वैल्यू निकालने का जो इक्वेशन है वो ये है, जिसके अंदर हमारे पास यहाँ पे एम ई से मुराद क्या है, इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ जो उस पॉइंट पे है। आर ई से क्या मुराद है, distance from the centre of earth till that point जहां पे आप जी का वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हो। ठीक है भैया। अच्छा, अब बच्चे ये हमारे पास जो है ना वो मान लो हमारे पास गोल मटोल सा हमारा अर्थ है। ठीक है, ये मेरा बेटा हमारे पास है हमारा सेंटर ऑफ अर्थ, अर्थ का सेंटर। ये मान लेते हैं हमारे पास कोई पॉइंट है जो कि सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर है, और यहाँ पे हमने कोई एक पॉइंट अज्यूम कर लिया जो कि सरफेस ऑफ अर्थ से कुछ हाइट एच ऊपर है। ठीक है, हमें इस पॉइंट के ऊपर Gravitational Acceleration का वैल्यू फाइंड आउट करना है। अगर मैं नोट करता हूं तो सरफेस ऑफ अर्थ से लेके सेंटर ऑफ अर्थ तक का जो फासला है ये तो मुझे पता है कितना है, R E, that is the radius of earth. और जिस पॉइंट पे मुझे Gravitational Acceleration की वैल्यू निकालनी है, यहां से लेके सरफेस तक का फासला कितना है, एच। तो अब गौर से सुनना, अगर मैं कहता हूं सेंटर से सरफेस तक का फासला बताओ तो that is R E. Centre से उस पॉइंट तक का फासला बताएं जहां पे जी का वैल्यू कैलकुलेट करना है, that is R E plus H. H क्या है, सरफेस से उस पॉइंट तक का फासला जहां पे जी का वैल्यू कैलकुलेट करना है। ये सब चीजें नोट कर लेना, अभी आपको इसके सवालात दिखाऊंगा, छोटी-छोटी कहानी से सवाल का वैल्यू चेंज हो रहा होता है। ठीक है, अच्छा अब अगर मैं अपनी इक्वेशन लिखता हूं, मुझे पता है <clears throat> Gravitational Acceleration at the surface of earth is given by GME divided by RE का square. This is equation number 1, surface of earth पे। देखो जब तक आप सरफेस से बाहर बाहर खेल रहे हो effective mass of earth change होने वाला नहीं है, वो एम ई रहेगा। वो चेंज होगा जब आप सरफेस के अंदर आओगे, डेप्थ कवर करना शुरू करोगे, तो टेंशन लिए बगैर लिख सकते हैं। जब आप सरफेस से ऊपर जाते हो तो मैं कहूंगा at height h above the surface of earth, at height h above the surface of earth. ठीक है, जो मेरी इक्वेशन बनेगी that will be G prime, क्योंकि इस पॉइंट पे जाके वैल्यू चेंज हो जाएगी। क्यों चेंज होगी वो भी नजर आ रहा है, अभी बता भी देते हैं। मास ऑफ अर्थ उतना ही रहेगा और distance from the centre of earth क्या होगा, बढ़ जाएगा। यहां से आप नोट करो तो इस इक्वेशन से आपको एक चीज नजर आ रही है, ये जो, ये जो डिनोमिनेटर में फैक्टर लिखा हुआ है ये क्या चीज है बच्चे, this is the distance from the centre of earth टिल द पॉइंट जहां पे आपने g का वैल्यू कैलकुलेट करना है। तो आपको यहां से एक चीज वाज़े तौर पे नजर आ रही है कि g is inversely proportional to r square, where r is the distance from the centre of earth. तो जैसे जैसे आप सरफेस से ऊपर जाओगे, सेंटर ऑफ अर्थ से फासला क्या होगा, बढ़ता जाएगा, तो g का वैल्यू क्या होगा, कम होता जाएगा। इसलिए यहां पे g कुछ और होगा, यहां कुछ और होगा। मैंने यहां वाले g को g प्राइम का नाम दिया और इसको मैंने कह दिया ये हमारे पास है इक्वेशन नंबर टू। अगर मैं दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करता हूं, equation two divided by equation one, तो भाई साहब देखो क्या होता है। <clears throat> G prime divided by G will be equal to, G prime की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, G M E divided by R E plus H का होल स्क्वायर। इसके नीचे आ जाएगा G M E upon R E square, ये G M E upon R E square पलटूंगा तो ये बन जाएगा R E square divided by G M E. सही हो गया भाई। इसके नीचे आ रहा था G M E upon R E square, पलट दिया तो यहां चला गया। जी एम ई से जी एम ई क्या हो गया, मर गया। क्या बनता है यहां पे, R E square divided by R E plus H का होल स्क्वायर। इस स्टेप पे जाने से पहले एक बेसिक मैथ्स की जरा चीज समझ लें बच्चे। अगर मिसाल के तौर पे मेरे पास लिखा हुआ है ए प्लस बी ब्रैकेट में, <clears throat> अगर मुझे यहां से ए कॉमन निकालना है, सर ए कैसे निकालेंगे, ए तो इसके पास है ही नहीं, सीख लो। अगर ए कॉमन निकालना है तो यहां पे ए था, इसका मतलब यहां क्या बच जाएगा, वन। यहां पे क्या था, बी, सिर्फ बी लिखा हुआ था, ए नहीं था, तो मैं लिखूंगा B divided by A. Common आया है, क्या कॉमन सही आया है, चेक कर लो। अगर मैं इस कॉमन जो निकाला है उसे वापस ब्रैकेट के अंदर भेजूंगा तो यही मिलना चाहिए। तो देखो ए वन जा ए, ए को जब मैं बी अपॉन ए से मल्टीप्लाई करूंगा तो ए से ए मर जाएगा, क्या बनता है, बी। सही निकाला है। अच्छा अब जरा समझना, अगर बच्चे मेरे पास लिखा हुआ है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, अब अगर मैं ए कॉमन निकालता हूं, गौर से देखना, जब मैं ए कॉमन निकालता हूं तो बाहर आएगा ए स्क्वायर और अंदर बचेगा one plus B divided by A का होल स्क्वायर। क्यों भाई, ब्रैकेट के ऊपर क्या था, स्क्वायर। जब मैंने ए कॉमन निकाला तो ब्रैकेट से ये स्क्वायर उतर के उसके ऊपर भी आ गया और ब्रैकेट का स्क्वायर अपनी जगह रहा। गेटिंग माय पॉइंट, समझ आ गई। अब इस क्वेश्चन को देखो, ये मेरा बेटा हमारे पास क्या है, G prime divided by G will be equal to, ऊपर लिखा हुआ है आर ई का स्क्वायर। आर ई क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ, सेंटर से लेके सरफेस तक का फासला। अगर मैं यहां से आर ई कॉमन निकालता हूं तो ऊपर देखो क्या लिखा हुआ है, स्क्वायर लिखा हुआ है, तो आर ई कॉमन आएगा तो इसका मतलब आर ई का स्क्वायर हो जाएगा। यहां पे आर ई था तो मतलब वन प्लस, यहां पे आर ई नहीं था तो H divided by R E हो गया ये। जब ये वापस ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो स्क्वायर ब्रैकेट के ऊपर चला जाएगा, आर ई वन सा आर ई, आर ई से एच बाई आर ई को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिर्फ एच बच जाएगा, वही बन जाएगा। सेट है। अच्छा, आर ई के स्क्वायर से आर ई का स्क्वायर मर गया, ये बचता है हमारे पास one divided by one plus H upon R E का होल स्क्वायर। समझ आती है बात की, G prime divided by G.
अब आपने क्या करना है, <clears throat> सबसे पहले तो अपने पास इस एक इक्वेशन को नोट कर लो, G prime divided by G equals R E square divided by R E plus H का होल स्क्वायर, ठीक है। एक आपकी ये इक्वेशन है जो हमारे बहुत काम आएगी, अभी फर्क अभी थोड़ी देर में खुद समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर जब मैं इस ब्रैकेट को ऊपर लेके आता हूं तो मेरा बेटा ये बन जाएगा one plus H divided by R E और ऊपर क्या पावर आ जाएगी माइनस टू, क्योंकि पावर चेंज हो गई। अब इसको ओपन करना है सर, अगर ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता तो फॉर्मूला पता था, ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता तो भी पता था। अब पावर माइनस टू के लिए हमने कभी फॉर्मूला नहीं पढ़ा तो कोई मसला नहीं है। हमारे पास इसके लिए ऐसी टर्म्स को एक्सपेंड करने के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है मेरा बेटा बाइनोमियल एक्सपेंशन। <clears throat> बाइनोमियल एक्सपेंशन जो आप में से मैथ्स वाले हैं वो इसको आगे मजीद पढ़ेंगे, बाकी लोग अभी देख लें। फॉर्मूला है <clears throat> one plus x to the power n, x से मुराद कोई भी चीज हो सकती है जो प्लस के बाद लिखी हुई है, एन क्या है, पावर में आ रहा है। फॉर्मूला क्या है, one plus n x plus n n minus one upon two factorial. Two factorial कैसे निकालते हैं, टू मल्टीप्लाई बाय वन। जिस भी चीज का फैक्टोरियल निकालना है उससे वन तक चले जाओ। जैसे अगर फोर फैक्टोरियल निकालना है मतलब four multiply by three multiply by two multiply by one, five निकालना है five into four into three into two into one, ठीक है, एक्स स्क्वायर प्लस अगली टर्म क्या होगी, n n minus one, n लिखने की जरूरत नहीं है, हमें चाहिए नहीं क्योंकि n n minus one n minus two x cube divided by three factorial, उससे अगली n n minus one n minus two n minus three upon four factorial into x to the power four, ये चलती जाती है इस तरह। समझ आ गई। अब मुझे क्या करना है बच्चे, मैं इसको एक्सपेंड करने लगा हूं, कॉपी कर लो जल्दी से, वहां नजर आ रहा है नीचे आ रहा है, चलो नीचे इसको मैं एक्सपेंड करने लगा हूं इस इक्वेशन को, <clears throat> इसको। अब देखो बच्चे, अगर मैं इसके बिल्कुल नीचे लिखता हूं वन प्लस एक्स की पावर एन, तो देखो वन की जगह वन लिखा हुआ है, एक्स सी का क्या लिखा हुआ है, एच अपॉन आर ई। देखो एक्स की जगह आपको एच अपॉन आर ई लिखा नजर आ रहा है। एच से क्या मुराद है, सरफेस ऑफ अर्थ से कितना ऊपर गए, आर ई से मुराद सेंटर से सरफेस तक का फासला, that is the radius of earth. N, N क्या है, पावर, एन की जगह पे आपको माइनस टू लिखा नजर आ रहा है, देखो गौर से अच्छे से कंपेयर करो तो अगर मैं एक्सपेंड करता हूं इस फॉर्मूले के तहत तो ये बनता है one as it is plus n की जगह क्या है यहां पे माइनस का टू, एक्स की जगह क्या आ रहा है एच अपॉन आर ई, सही हो गया, plus n n minus one, n क्या है भैया minus two, n minus one minus two minus one upon two factorial, two factorial मतलब टू मल्टीप्लाई बाय वन तो आ गया टू। आगे क्या है एक्स स्क्वायर, एक्स क्या है एच अपॉन आर ई, भैया वन के बाद ये लिखा हुआ है तो एच अपॉन आर ई का स्क्वायर। आगे वाली टर्म मैंने निगलेक्ट कर दी, लेकिन अभी निगलेक्ट करी नहीं है, आगे टर्म है, मतलब अगले में एच अपॉन आर ई का क्यूब आएगा। अरे भैया देखो, ये फॉर्मूला पढ़ना सीखो। यहां पे x की कोई पावर नहीं है, इसका मतलब x पावर जीरो है। ये क्या है? X पावर वन। ये क्या है? X पावर टू। अगले में क्या आएगा? X power cube, x power four, x power five. यानी कि जैसे जैसे सीरीज आगे जा रही है x की पावर्स बढ़ती जा रही हैं। गेटिंग my point? जैसे जैसे सीरीज आगे जा रही है x की पावर बढ़ती जा रही है। यहां पे h अपॉन आर ई की power one, h upon R E की पावर टू, अगली टर्म आती तो h अपॉन आर ई की power three, h upon R E की पावर फोर। समझ आ गया? अब आगे हम लिख क्यों नहीं रहे और मैं क्यों कह रहा हूं कि इसको भी निग्लेक्ट कर देंगे, समझना। <clears throat> देखो मेरा बेटा, अगर आपके पास एक बेसिक सा कानून है मैथ्स का, समझिएगा, एक बेसिक सा कानून है क्या, अगर आपके पास ऊपर एक न्यूमरेटर है, नीचे डिनोमिनेटर है, लेट से आपके पास ऊपर है थ्री, नीचे है मिसाल के तौर पे हंड्रेड, समझिएगा ऊपर क्या है आपके पास थ्री, नीचे है हंड्रेड, इसका आंसर क्या आता है? जीरो पॉइंट जीरो थ्री आता है, पता है हम सबको। अच्छा, अगर मैं नीचे हंड्रेड के बजाय कर दूं टेन थाउजेंड, अगर मैं नीचे क्या कर दूं टेन थाउजेंड, अब इसका आंसर क्या आएगा? जीरो पॉइंट जीरो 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 थ्री आएगा, एक दो तीन चार, ऐसे ही आएगा आंसर। आप क्या चीज नोट कर रहे हो? देखो मैंने न्यूमरेटर को नहीं छेड़ा, न्यूमरेटर जो पहले था न्यूमरेटर बाद में भी वही है, लेकिन मैंने डिनोमिनेटर का वैल्यू क्या करा, बढ़ा दिया। इसका मतलब न्यूमरेटर जितना छोटा होगा, डिनोमिनेटर जितना ज्यादा होगा, आंसर उतना छोटा आएगा। पॉइंट समझ आया? फिर सुनो फिर समझो, दो बातें यहां पढ़नी है हमने, पढ़ लोगे समझ लोगे तो रट्टा नहीं मारना पड़ेगा। आपने क्या सीखा? न्यूमरेटर अगर डिनोमिनेटर से छोटा है और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से जितना छोटा है आंसर उतना छोटा आएगा। क्लियर है? अच्छा एक और चीज देखो, अगर मैं पॉइंट थ्री पे स्क्वायर करता हूं, देखो क्या आएगा इसका आंसर, थ्री डिवाइडेड बाय टेन, ऊपर स्क्वायर हो गया, ठीक है। पहले तो था ये पॉइंट थ्री, अब पॉइंट थ्री का स्क्वायर कर रहा हूं, थ्री का स्क्वायर नाइन, टेन का स्क्वायर हो गया हंड्रेड, आंसर आता है पॉइंट जीरो नाइन। पहले था नंबर पॉइंट थ्री, जब स्क्वायर किया तो क्या हुआ पॉइंट जीरो नाइन। तो क्या नोट करोगे, वन से छोटे डिजिट्स, वन से छोटी वैल्यू, जैसे point three, point two, point four, इनका स्क्वायर किया जाए तो वो मजीद छोटे होते हैं। चेक करो, पॉइंट थ्री का स्क्वायर किया, देखो ये आंसर आ रहा है। अब पॉइंट थ्री का क्यूब करो, पावर थ्री लो तो वो इससे भी छोटा आएगा। पॉइंट थ्री पे पावर फोर लो, मजीद छोटा हो जाएगा। यानी कि जितनी बड़ी पावर लोगे उतना छोटा आंसर आएगा। दो बातें अपने पास आपने नोट करी, अच्छे से नोट कर लेना, इसी से ही चीजें समझेंगे। दो बातें आपने नोट करी। पहली बात आपने क्या नोट करी? पहली बात आपने ये नोट करी कि अगर न्यूमरेटर बड़ा है, सॉरी अगर न्यूमरेटर छोटा है और डिनोमिनेटर बड़ा है तो आपके पास जो आंसर आता है वो वन से छोटा आता है। Two divided by ten zero point two, three divided by hundred zero point zero three. Denominator बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है, तो आंसर वन से छोटा आता है। दूसरी बात, वन से छोटे नंबर पे स्क्वायर करोगे मजीद छोटा, क्यूब करोगे और छोटा, फोर पावर लोगे और छोटा। तो अब यहां देखो जरा, आपके पास h अपॉन आर ई है, इसमें h हमारा न्यूमरेटर है, आर ई हमारा डिनोमिनेटर है। आपके पास जो रेडियस ऑफ अर्थ होता है ये तकरीबन होता है चौंसठ सौ किलोमीटर, सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर, जिसको आप six point four into ten की पावर सिक्स मीटर भी लेते हो या सिक्स पॉइंट थ्री एट भी लेते हैं बहुत सारी जगह। अब अगर आपके पास h का वैल्यू छोटा है आर ई के मुकाबले में, यानी कि आप h क्या चीज है, सरफेस ऑफ अर्थ से कितना ऊपर गए। अगर आप सरफेस ऑफ अर्थ से दस मीटर ऊपर गए, सौ मीटर ऊपर गए, तो ये आर ई के मुकाबले में तो बहुत छोटा है। आर ई कितना है, सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर्स। भाई आपके बैंक अकाउंट में, समझना, आपके बैंक अकाउंट में सिक्सटी फोर हंड्रेड रुपए पड़े हों, मैं उसमें लाके zero point zero zero one रुपया ऐड कर दूं, कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। चौंसठ सौ रुपए हैं, मैं उसमें zero point zero zero one रुपए ऐड करूं, कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। तो अर्थ का रेडियस क्या है, सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर्स। आप सौ मीटर ऊपर गए, सौ मीटर का किलोमीटर कितना होता है, जीरो पॉइंट वन। तो अगर मैं सिक्सटी फोर हंड्रेड में जीरो पॉइंट वन देखूं, कोई फर्क पड़ रहा है? नहीं। तो इसका मतलब एच आर ई के मुकाबले में बहुत बहुत क्या है, छोटा है। तो अगर एच आर ई के मुकाबले में बहुत छोटा है तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब H divided by R E, यहां पे न्यूमरेटर बहुत छोटा है और डिनोमिनेटर बहुत बड़ा है, तो जो आंसर आएगा ये वन से कैसा होगा, छोटा होगा। रख के देखना, यहां पे दस मीटर, यहां पे six point four into ten power six metre, check करना आंसर, बहुत छोटा आंसर आ रहा है। अब इस छोटी सी वैल्यू का जब आप स्क्वायर करोगे तो मजीद छोटी हो जाएगी, क्यूब करेंगे तो और छोटी हो जाएगी, पावर फोर लेंगे तो और छोटी हो जाएगी। ये वजह है कि हम यहां से हायर पावर्स निग्लेक्ट कर देते हैं। अपने पास ये कहानी नोट कैसे करोगे, इफ, इफ इसके पीछे इफ लिखना, ये सिर्फ तब वैलिड है अगर if H is very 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 less than the radius of earth, then higher powers on H upon RE can be safely ignored, क्योंकि H upon RE का जो वैल्यू होगा that will be less than one, और लेस देन वन वैल्यू का स्क्वायर करते हैं तो मजीद छोटा, पॉइंट टू का स्क्वायर करो मजीद छोटा आएगा, क्यूब करो और छोटा आएगा, पावर फोर लो मजीद छोटा हो जाएगा। करके देखना ये चीज लास्ट में। तो हम आगे वाली वैल्यूज को क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। तो ये बन जाएगा हमारे पास G prime divided by G will be equal to one minus का टू एच अपॉन आर ई। अब अगर यहां से जी प्राइम की वैल्यू निकालनी है, G prime will be equal to G into one minus two H divided by R E. अब इस कॉन्सेप्ट से बहुत सारे क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं। अब जरा यहां पे समझना, एक एक्सप्रेशन मैंने आपको ये लिखवाई है, एक एक्सप्रेशन मैंने आपको ये लिखवाई है। पहले जरा ये समझ लो दोनों एक्सप्रेशन कब कब इस्तेमाल होनी है।
ये एक्सप्रेशन भी Altitude की है, ये भी Altitude की है, क्योंकि दोनों हमने ड्राइव कब करी जब आप सरफेस से ऊपर जा रहे हो। इस वाली एक्सप्रेशन के साथ आप लिखोगे this expression is always valid, always true, हमेशा ट्रू है, हमेशा वैलिड है, कभी फॉल्स नहीं है। ये कब ट्रू है? ये सिर्फ तब ट्रू है जब h का वैल्यू आर ई से बहुत छोटा है। ये हमेशा ट्रू है, चाहे h R E के बराबर हो, चाहे h R E से बड़ा हो। समझना, मैंने कहीं ऐसा तो नहीं कहा कि आप सरफेस ऑफ अर्थ से हमेशा 10 मीटर ही ऊपर जाओगे या 100 मीटर ही ऊपर जाओगे या हमेशा कुछ ऐसी वैल्यू कवर करोगे जो रेडियस ऑफ अर्थ से छोटी होगी। मैंने नहीं कहा। मैंने कहा अगर एच आर ई से छोटा है तो ये वाली एक्सप्रेशन लगेगी, अगर एच आर ई के बराबर है या उसके कंपेरेबल है, मान लो आप 3000 किलोमीटर ऊपर चले गए, अभी अर्थ का रेडियस कितना है 6400 किलोमीटर, आप 3000 किलोमीटर चले गए, आपके बैंक अकाउंट में 6400 है, 3000 रुपए ऐड करें या 3000 रुपए निकाले तो ये सिग्निफिकेंट अमाउंट है। Getting my point? तो अगर एच आर ई के कंपेरेबल है या एच आर ई से बड़ा है, आप ट्वाइस ऑफ आर ई ऊपर चले गए, यानी कि रेडियस ऑफ अर्थ है 6400 किलोमीटर, आप ऊपर चले गए 12000 किलोमीटर, रेडियस ऑफ अर्थ से भी ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लिया ऊपर जाते हुए आपने, क्योंकि आप तो सरफेस से ऊपर जा रहे हो तो कितना भी कर सकते हो। तो ये इक्वेशन होती है। आपस की बात है, हम हमेशा यही इक्वेशन यूज करेंगे, ठीक है। ये इक्वेशन सिर्फ किताब में डिफाइन हुई हुई होती है, ड्राइव हुई हुई होती है, नोट कर लेना, सिर्फ तब यूज करेंगे जब एच का वैल्यू आर ई से बहुत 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 क्या है, छोटा हैगा। ठीक है भैया, चलो <clears throat> मजीद चीजें कुछ देख लें। ये क्या है? Gravitational acceleration at the height h above the surface of earth. ये क्या है? Gravitational acceleration at the surface of earth, जितना आपने डिस्टेंस कवर किया फ्रॉम the surface. Copy कर लो, एक सवाल करते हैं, इसकी मजीद बातें समझते हैं। अब देखो मेरा बेटा, मैंने आपके सामने एक क्वेश्चन मेंशन किया, इसी के अंदर मैंने दो पार्ट्स कर दिए। कहता है at what point from the surface of earth and centre of earth acceleration due to gravity reduces to 1/4 of its value as that on the surface of earth. बोल रहा है आपने बताना है भैया कहां पे जाके जो Gravitational Acceleration की वैल्यू है वो 1/4 हो जाएगी उस वैल्यू के जो कहां पे होती है आपके पास, सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर होती है। सही है। देखो फिर समझते हैं, अगर कोई भी इशू आया डेरिवेशन में, किसी भी कहानी में, कोई मसला नहीं है, फिर देख लेते हैं। सबसे पहली चीज, अगर आपको सरफेस के ऊपर Gravitational Acceleration का वैल्यू लिखना है तो फॉर्मूला क्या है? G M E divided by R E square. M E से मुराद सरफेस पे इफेक्टिव मास, आर ई से मुराद सेंटर से लेके सरफेस तक का फासला। अगर आप सरफेस से एच हाइट ऊपर जाते हो तो आपको पता है जितना आपका सेंटर से डिस्टेंस बढ़ेगा g का वैल्यू उतना क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो g prime will be equal to G M E divided by R E plus H का होल स्क्वायर। ऊपर जाते हुए effective mass of earth change नहीं होता, सेंटर से फासला बढ़ता है, तो जी का वैल्यू क्या होता है, कम होता है। आ गई ये चीज सेट अच्छा, अब इन दोनों इक्वेशन को अगर हम डिवाइड करते हैं तो जनाब g prime divided by g will be equal to, यह आ जाएगा यहाँ पे हमारे पास one upon R E plus H का whole square. Sir one upon क्यों आया? क्योंकि G M upon G M upon R E plus H का होल स्क्वायर आया और ये डिनोमिनेटर में आया, पलटेगा तो जी एम ई से जी एम ई मर जाएगा। यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, R E square upon one. समझ गए भाई, R E square upon G M E हुआ, जी एम ई से जी एम ई मर गया। ये क्वेश्चन बन गई g prime will be equal to g multiply by R E का square divided by R E plus H का होल स्क्वायर। सही है। अब कहता क्या है, आपने वो पॉइंट बताना है जहां पे Gravitational Acceleration रिड्यूस होके एक चौथाई रह गई। एक चौथाई का मतलब अगर सरफेस पे 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर थी तो आप वो जगह बताओ जहां 1 रह गई, वन बाय फोर ऑफ जी। मिसाल दी है, सरफेस पे 4 होती नहीं है। अगर सरफेस पे जितनी भी वैल्यू है उसका 1/4 रह जाए, 25% रह जाए, समझ आ गई। तो भाई साहब जी प्राइम की जगह पे क्या लिखेंगे, one by four of g will be equal to g. अगर मैं इसका स्क्वायर कॉमन कर लूं तो R E divided by R E plus H के ऊपर क्या आ गया बच्चे, होल स्क्वायर। एक जी से एक जी क्या हो गया, कैंसिल। अगर मैं दोनों तरफ अंडर रूट लेता हूं तो वन डिवाइडेड बाय फोर ये हो जाएगा हमारे पास R E divided by R E plus H के ऊपर होल स्क्वायर। स्क्वायर से रूट मर गया यहाँ, 1 का रूट 1, 4 का रूट 2, ये क्या बनता है R E divided by R E plus का एच, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये बनता है हमारे पास आर ई प्लस का H will be equal to two R E. R E को वहां भेज देंगे तो H will be equal to two R E minus का R E, H will be equal to R E. यानी कि जब आप सरफेस ऑफ अर्थ से रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर ऊपर जाओगे तो वो पॉइंट आएगा जहां पे Gravitational Acceleration सरफेस के मुकाबले में वन बाय फोर्थ रह जाएगी, थ्री बाय फोर्थ कम हो चुकी है। समझ आ गई बात की। अब यहां पे कुछ पहले बुनियादी बात समझ लो। सर आपने ये फॉर्मूला क्यों अप्लाई किया भैया, ये वाला फॉर्मूला क्यों अप्लाई नहीं किया जो ड्राइव किया था g prime equal g into one minus two H upon R E. देखो बच्चे मैं एक बार फिर रिपीट करता हूं, ये वाला फॉर्मूला आप सिर्फ तब यूज करोगे जब h का वैल्यू बहुत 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 छोटा होगा। अभी आपको h ही तो निकालना है, आपको तो पता ही नहीं है h छोटा है या बड़ा है, तो आप कैसे यूज कर सकते हो। ये ये जनरल फॉर्मूला है, हमेशा वैलिड है। ये फॉर्मूला यहीं से आया है, लेकिन एक कंडीशन पे जब आपने हायर ऑर्डर पावर्स को निगलेक्ट किया था, ये मान के कि h छोटा है और आर ई बड़ा है, तो आपकी भलाई इसके अंदर है कि आप ये वाला फॉर्मूला यूज ना करो जब तक एक्सप्लिसिटली ये चीज मेंशन ना हो कि h बहुत छोटा है या h की कोई ऐसी वैल्यू ना दी हुई हो कि h का वैल्यू 10 मीटर है, 1 मीटर है, 5 मीटर है, तो आपको पता होगा, तो आप ये लगा लेना, ठीक है। अच्छा दूसरी बात, ये आपने निकाल लिया आंसर। अब सवाल में देखो दो तरह से क्वेश्चन पूछा था आपने, ये पॉइंट बताना है सरफेस ऑफ अर्थ से भी और सेंटर ऑफ अर्थ से भी। जरा डायग्राम पहले ड्रॉ कर लेते हैं। ये मान लो मेरा बेटा अर्थ है, ये अर्थ का आ गया सेंटर, ये अर्थ का आ गया सरफेस। यहां वो पॉइंट है जिसकी उसने बात की थी कि g prime is one by four times of g. अब देखो भैया, आपको यह पता है कि सेंटर से सरफेस तक का फासला क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ, और सरफेस से इस पॉइंट तक का फासला क्या है, एच। अपने पास नोट कर लेना, ये जो एच है, Altitude है, हाइट है, ये हमेशा कहां से नापी जाती है? From the surface of earth. हमेशा कहां से नापते हैं? From the surface of earth. अभी डेरिवेशन में भी ये चीज आई थी। तो अभी आपने क्या वैल्यू निकाली है? एच की वैल्यू निकाली है। एच की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई? आर ई के बराबर आ गई। तो आपका पहला पार्ट हो गया at what point from the surface of earth, वो जगह आएगी जहां पे Acceleration का वैल्यू वन बाय फोर है। तो सरफेस ऑफ अर्थ से आर ई जाने पर, और आर ई कितना है? सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर, यानी कि six point four into ten की पावर सिक्स मीटर। अब क्या पूछ रहा है? सेंटर ऑफ अर्थ से बताओ। सेंटर ऑफ अर्थ का मतलब है ये पूरा फासला आपसे पूछा जा रहा है। तो भैया ये कितना है? आर ई, ये कैसा है? एच। तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूंगा आर ई प्लस एच, क्या मैं कह सकता हूं ये है उस पॉइंट का फासला सेंटर ऑफ अर्थ से जहां पे जी का वैल्यू कितना है? वन बाय फोर। तो भैया R E plus H, H कितना आया? आर ई, तो कितना हो गया ये? टू आर ई। अगर सरफेस ऑफ अर्थ से पूछेगा तो आर ई फासले पर है, सेंटर ऑफ अर्थ से पूछेगा तो टू आर ई फासले के ऊपर वो पॉइंट है जहां पे जी का वैल्यू पच्चीस फीसद रह जाएगा, वन बाय फोर रह जाएगा अर्थ के सरफेस के मुकाबले में। समझ आ गई बात की? अब आपका होमवर्क क्या होगा, आपने इसके अंदर क्या करना है, आपने इसके अंदर सेम क्वेश्चन करना है, Acceleration due to gravity reduces to one by nine, यानी कि इसको आप कर दोगे वन बाय नाइन और सिंप्लीफाई करके आंसर को आप मेंशन करोगे। आगे चलते हैं, एक और क्वेश्चन करते हैं। अब देखो भैया हमारे सामने एक क्वेश्चन दिया हुआ है सेम टेक्निक के ऊपर, at what height acceleration due to gravity decreases by 51% of the value that it has on the earth surface, Army Medical College 2018। चार ऑप्शंस दिए हुए, वीडियो को पॉज करेंगे, सवाल को अटेम्प्ट करेंगे। चलो चलो भैया तीन तक गिन रहा हूं, वन टू थ्री, कर लिया। आंसर आपका आना चाहिए option A three R by seven. R से मुराद यहां पे रेडियस ऑफ अर्थ है। सबसे पहले तो जब आप सवाल शुरू करो देखो क्या कह रहे हैं, एट what height. अब इसने आगे कुछ नहीं कहा, इसका मतलब तय है कि ये कहां से पूछ रहा है आपसे, above the surface of earth पूछ रहा है आपसे। ये बात कहां से पूछ रहा है बच्चे, above the surface of earth. Sir आपको कैसे पता चला? हाइट एच कहां से नापते हैं, सरफेस ऑफ अर्थ से, नोट्स में लिखवाया है अभी। At what height above the surface acceleration due to gravity decreases by 51% of the value that it has on the earth surface. यानी कि g प्राइम कितनी हो जाएगी, समझना, अर्थ के सरफेस पे कितनी होती है g, उसमें से कितना डिक्रीज हो गई, 51% डिक्रीज हो गई।
51% ऑफ g decrease हो गई। ये पॉइंट समझ में आया क्या किया? देखो क्या लिखा हुआ है, एट what height, कितने फासले पे acceleration due to gravity decreases by 51% of the value that it has on the earth surface. Earth के सरफेस से जो वैल्यू है इससे इक्यावन फीसद क्या हो गई, कम हो गई। तो भाई साहब कैसे करेंगे? ये हो गया आपके पास g माइनस का 51% का मतलब क्या होता है, 51 divided by 100 multiply by g। LCM same करने के लिए यहाँ 100 आएगा, 100 मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाएगा, तो 100 g माइनस का 51 g, तो क्या बनता है भाई, 49 g डिवाइडेड बाय 100, यानी कि इसको आप यूं भी लिख सकते हो 49% ऑफ g रह गई। ऐसे समझ लो, आपने वो पॉइंट बताना है जहां पे g का वैल्यू 49% ऑफ द सरफेस रह जाए। 49% कब होगा? जब 51% कम हो चुका है। देखो यही तो लिखा हुआ है, आपने वो पॉइंट बताना है कहां पे वो पॉइंट, कितनी हाइट पे है वो पॉइंट जहां पे g का वैल्यू इक्यावन फीसद कम हो गया। जब इक्यावन फीसद कम हो गया तो बचा कितना होगा, 49%। ठीक है, तो भाई साहब फॉर्मूला अभी आपको पता ही है, g prime will be equal to g multiply by, अभी पढ़ के आ रहे हैं, आर ई का square divided by R E plus H का होल स्क्वायर। जी प्राइम की जगह पे हम ये वैल्यू लिख सकते हैं 49% ऑफ g, यानी कि 49 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाई बाय g। एक g से एक g मर गया। अगर मैं इनका स्क्वायर कॉमन कर लूं तो कोई मसला तो नहीं है भाई, ठीक है। और अगर मैं दोनों तरफ अंडर रूट लेता हूं तो 49 का रूट 7, 100 का root 10 will be equal to R E divided by R E plus का एच, क्योंकि स्क्वायर, अ, रूट यहां पे स्क्वायर को कैंसिल कर देगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। ये बनता है अपने पास सेवन आर ई प्लस का सेवन एच, भाई मल्टीप्लाई होगा सेवन से दोनों मल्टीप्लाई, वहां जाके ये क्या हो जाएगा टेन आर ई, इसको वहां ले जाएंगे तो ये क्या बनता है हमारे पास, ये बनता है seven H will be equal to ten R E minus seven R E, क्या बनता है भाई थ्री आर ई। तो H will be equal to three divided by seven multiply by R E, तो एच का वैल्यू क्या आ रहा है three by seven R E या थ्री आर बाय सेवन। समझ आ गई बात की। इसी से मिलता जुलता एक सवाल आपका होमवर्क, अगर ये 51% डिक्रीज करने के बजाय 36% डिक्रीज करता तो कहां से आता वो पॉइंट? आपने बताना है सरफेस से भी और सेंटर ऑफ अर्थ से भी। सरफेस से कैसे बताओगे, जो एच का वैल्यू आएगा, सेंटर से कैसे बताओगे, उसमें आर ई का फैक्टर ऐड कर दोगे। ये दूसरा सवाल हो गया होमवर्क, कमेंट में बताना है आंसर, कॉपी कर लो, आगे चलते हैं। अब भैया अभी तक हमने ये बात तो देख ली कि जैसे जैसे आप अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते हो, distance from the centre of earth change होता है, इस वजह से आपके पास Gravitational Acceleration का वैल्यू क्या होता है, कम होता है। ये चीज आपके पास निकल कर आ गई।
अब आता है एक इंटरेस्टिंग पार्ट। जब आप सरफेस ऑफ अर्थ से नीचे जा रहे हो, towards the centre of earth जा रहे हो, तो आपका distance from the centre of earth क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो इस एक्सप्रेशन के तहत देखें तो g का वैल्यू तो बढ़ना चाहिए। फिर ये वाली एक्सप्रेशन अभी हमने ड्राइव करी, या अभी हम आर से क्या मुराद है, distance from the centre of earth, gravitational acceleration, ये हमने अभी ड्राइव करी जब आप above the surface of earth जाते हो। अबव the surface के लिए अभी हमने ये इक्वेशन पढ़ी, यानी कि आपके पास ये जो स्मॉल are है this is greater than R E, radius of earth से ये बड़ा है, तो हमने ये इक्वेशन देख ली। अब होता, होना क्या चाहिए अगर इसी थ्योरी के तहत चले मेरा बेटा, तो होना ये चाहिए कि जब आप डेप्थ में जाओगे, अर्थ के सेंटर की तरफ जाओगे, तो distance from the centre of earth क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो होना तो ये चाहिए कि g का वैल्यू बढ़ना चाहिए, लेकिन होता उल्टा है। g का वैल्यू सरफेस पे मैक्सिमम होता है, नीचे जाते हुए कम होता है और सेंटर ऑफ अर्थ पे आके फाइनली जीरो हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है, समझना जरा। देखो मेरा बेटा, Gravitational Acceleration किसी भी पॉइंट के ऊपर जब आप कैलकुलेट करते हो तो फॉर्मूला है G M E divided by R E का स्क्वायर। जरा समझिएगा, ये तो मैंने, मैंने सरफेस की क्वेश्चन लिखी है क्योंकि सरफेस के ऊपर ये इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ है, यहां लिख भी देते हैं, और कॉन्सेप्ट का फील करना, इफेक्टिव मास है, ये क्या है, distance from the centre of earth to the point जहां पे आप g का वैल्यू क्या कर रहे हो, कैलकुलेट कर रहे हो, सही। अच्छा आ जाओ, अब यहां पे जरा अगर हम अपनी, अ, कहानी ड्रॉ कर लें, ये मान लेते हैं भैया हमारे पास है हमारा गोल मटोल सा अर्थ है, ठीक है, ये गोल मटोल सा अर्थ आ गया। मान लो इस पॉइंट के ऊपर मुझे g का वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक है, ये है हमारा सेंटर ऑफ अर्थ, ठीक है, ये अर्थ ही है, ये पूरा अर्थ ही है, ये अर्थ के अंदर मैंने बनाया, मैं लेबलिंग कर देता हूं। ये है जनाब हमारे पास हमारा सेंटर ऑफ अर्थ, ये है जनाबे वाला हमारे पास हमारा सरफेस ऑफ अर्थ, ठीक है, सरफेस है जहां पे आपके पास g का वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। आप यहां से नीचे आ गए, कितना नीचे आ गए, आपने कुछ डेप्थ डी कवर करी है। अपने पास नोट करेंगे, डेप्थ डी हमेशा कहां से नापी जाएगी, from the surface of earth, हमेशा डी डेप्थ कहां से नापेंगे, फ्रॉम the surface. Depth और हाइट में क्या फर्क है, हाइट सरफेस से ऊपर जा रहे, डेप्थ सरफेस के अंदर जा रहे हैं टुवर्ड्स the centre. अब अगर मुझे पूछना हो कि जो distance from the centre of earth है वो कितना होगा, यहां पे देखना जरा ये कितना होगा, क्या मैं कह सकता हूं ये टोटल डिस्टेंस जो है यहां से लेके यहां तक का ये आर ई के बराबर है? यस सर, क्योंकि ये सेंटर है, ये सरफेस है। तो ये कैसे निकालोगे, ये आप बोलोगे आर ई माइनस का डी, इसे मैं स्मॉल are कहूंगा। स्मॉल are क्या है, सेंटर ऑफ अर्थ से उस पॉइंट तक का फासला, इस पॉइंट का फासला जहां पे मुझे g का वैल्यू निकालना है। क्या पढ़ रहे, variation in the value of g with respect to depth. जब ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो आपके पास क्या फर्क पड़ रहा है, दिमाग कहता है ऊपर से नीचे जा रहे हो तो आर कम हो रहा है, सेंटर ऑफ अर्थ से फासला कम हो रहा है, तो g का वैल्यू बढ़ना चाहिए। अब देखते हैं ऐसा होता है या नहीं होता। बच्चे जब आप ऊपर से नीचे आ रहे हो तो सिर्फ distance from the centre of earth change नहीं हो रहा, इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ भी चेंज हो रहा है। कैसे, देखो पहले समझना इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ है क्या। <clears throat> बच्चे आप लोगों ने आ, एयर प्रेशर या एटमॉस्फेरिक प्रेशर का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा। देखो समझना, ये मान लो मेरा बेटा हमारे पास समंदर है, ये उसके किनारे पे हमारे पास एक पहाड़ है। सर इतना बेहुदा पहाड़, ठीक है, वह ऐसे ही है, ये एक पहाड़ है हमारे पास, ये समंदर है। अब बच्चे यहाँ पे ना मैं कुछ लेयर्स बना देता हूँ, एक लेवल, ये दूसरा लेवल। हमें ये बात पता है कि जो एयर है ये मिक्सचर है डिफरेंट गैसेस का और हर गैस की अपनी डेंसिटी होती है। Air is a mixture of different gases और हर गैस की अपनी डेंसिटी होती है। आसानी के लिए मान लेते हैं कि जो एयर है ये आपके पास 10 तरह की गैसेस से मिलके बना है, ठीक है, और ज़्यादा गैसेस होंगी यकीनन। मैंने मान लिया, अजम्पशन ले लिया कि एयर 10 गैसेस से मिलके बना है, सबकी डेंसिटी अलग-अलग होगी। हम लोग फ्लूइड स्टैटिक्स तो पढ़ चुके हैं, फ्लूइड डायनामिक्स हमारा अगला चैप्टर है। हमने ये बात पढ़ी थी जिसकी डेंसिटी ज़्यादा है वो नीचे रहता है, हैवी ऑब्जेक्ट नीचे होता है, हल्का ऊपर जाता है। तो अगर ये एयर 10 किस्म के गैस मॉलिक्यूल से मिलके बना है तो इसका मतलब इनमें जो ज़्यादा डेंसिटी वाले होंगे वो नीचे होंगे, कम डेंसिटी वाले ऊपर होंगे। अगर मैं बनाता हूं तो मान लो एक मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, यानी कि ये मैंने 10 तरह के गैस मॉलिक्यूल यहां बखेर दिए। यानी कि ए बी सी डी मान लो इस तरह 10 मेरे पास गैसेज हैं। ए गैस क्योंकि उसकी डेंसिटी ज़्यादा वो नीचे, बी गैस, सी गैस, और होते होते आखिरी वाली गैस सबसे ऊपर है। मिसाल दे रहा हूं समझाने के लिए। अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है? अगर एक बंदा यहां पे है, इस पॉइंट पे समंदर में मौजूद है, समंदर के ऊपर है, ठीक है, सी लेवल के ऊपर है, तो ये सारे के सारे एयर मॉलिक्यूल इसके ऊपर प्रेशर एक्सर्ट करेंगे, that is atmospheric pressure. ये सारे मिलके एटमॉस्फेयर बना रहे हैं, वो इस पर जो प्रेशर लगाएंगे that is atmospheric pressure. अगर ये बंदा लेवल 2 पे आ जाए, ऊपर आ जाए थोड़ा सा, अभी क्या ये नीचे वाले 4 मॉलिक्यूल इसके ऊपर प्रेशर लगाएंगे? नहीं, ऊपर वाले लगाएंगे सिर्फ। तो इफेक्टिव एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या हो गया? कम हो गया, क्योंकि इफेक्टिव नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर एग्जर्ट कर पा रहे हैं वो कम हो गए। ये और ऊपर आ गए, इधर आ गए। अभी जो डेंसर गैसेस थी वो मजीद नीचे रह गई, अभी कितने रह गए? 3, सिर्फ ये लगा रहे हैं। This is the reason कि जैसे जैसे आप एल्टीट्यूड कवर करते हो एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है? कम होता जाता है। Getting my point? क्योंकि जो इफेक्टिव नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है वो क्या हो रहे हैं? कम हो रहे हैं। Total number of molecule change नहीं हुए। भाई जब ये यहां पे है तब भी एयर के बाद 10 मॉलिक्यूल है, यहां पे है एयर के बाद 10 मॉलिक्यूल है। इस बंदे की रिलेटिव पोजीशन के लिहाज से कितने मॉलिक्यूल इसके ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिजाइन करने में असरअंदाज हो रहे हैं वो चेंज हो रहे हैं। Getting my point? This is the concept of effective atmospheric pressure. अब यहां समझना, जब आपके पास मेरे बच्चे समझना, जब आपके पास कोई ऑब्जेक्ट यहां पे था तो अर्थ का ये पूरा का पूरा जो मास था ये इफेक्टिव मास था। पॉइंट समझ आया? जब आपका ऑब्जेक्ट यहां आ गया, अब यहां पे जो आपका सरफेस, ये थोड़ा सा बेहुदा सा बन गया, ठीक है, ये सेंटर है ना, आपका ऑब्जेक्ट यहां पे आ गया, तो मेरा बेटा यहां पे ये जो स्फीयर बनेगा, अब अर्थ का इस स्फीयर के अंदर जो मास है, इसके अंदर जो मास है, इसके अंदर जो मास है, वो इस पॉइंट के ऊपर Gravitational Acceleration डिफाइन कर रहा है। Getting my point? फिर सुनो, जैसे जैसे आप सरफेस से नीचे आ रहे हो, अंदर की तरफ जा रहे हो, तो इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ क्या हो रहा है, कम हो रहा है। वो मास जो जी डिफाइन करेगा वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। जब आप और अंदर आ जाओगे, मान लो आपने और यहां तक आए थे पहले आप, ये आपकी डेप्थ थी डी वन, आप मजीद अंदर आ गए यहां कहीं पे, ये आपकी डेप्थ हो गई डी टू। अब इस पॉइंट पे सिर्फ ये वाला जो मास होगा ये क्या करेगा, इफेक्टिव मास होगा। टोटल मास अर्थ का चेंज नहीं हो रहा, अर्थ का मास कम ज्यादा नहीं हो रहा, इफेक्टिव मास जो इस पॉइंट पे जी का वैल्यू डिफाइन करेगा वो चेंज हो रहा है। पॉइंट समझ आ गया? इन दोनों चीजों को रिलेट कर पा रहे हो? ये तो पढ़ा होगा केमिस्ट्री में भी कि जैसे जैसे एज we go up, जैसे जैसे हम एल्टीट्यूड कवर करते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, कम होता है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम क्यों होता है? क्योंकि जो effective number of air molecules हैं वो कम हो जाते हैं। क्यों कम होते हैं? क्योंकि जो लो डेंसिटी वाले हैं वो ऊपर हैं, हाई डेंसिटी वाले नीचे हैं, इसलिए कम होते हैं। यहां पे भी ऐसे चल रहा है, जैसे जैसे आप नीचे आ रहे हो, इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ जो कि जी डिफाइन कर रहा है वो क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। तो भैया अब आप यहां पे दो चीजें समझ गए। क्या चीज? देखो इक्वेशन देखो यहां पे, जब आप मेरा बेटा ऊपर से नीचे आते हो तो ऊपर से नीचे आने पे क्या होता है, आपका इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ कम होता है, उसकी वजह से जी का वैल्यू कम होता है। देखो ना, डायरेक्ट रिलेशन है, ये कम होता है तो ये कम होता है। ऊपर से नीचे आने की वजह से distance from the centre of earth कम हो रहा है, तो इसकी वजह से जी का वैल्यू बढ़ता है। समझ आई? तो नेट इफेक्ट किसका नजर आता है, इसका, क्योंकि ये फैक्टर डोमिनेंट होता है। अभी हम साबित भी करेंगे, टेंशन नहीं लेना। मिसाल से समझो भाई, घर में आप कहते हो आज खाने में ये बने, बड़ा भाई कहता है खाने में ये बने, किसकी बात मानी जाती है? बड़े भाई की। कहा तो आपने भी था, वो फैक्टर डोमिनेंट हो गया। नीचे आने से इफेक्टिव मास कम हो रहा है, इसकी वजह से जी कम होता है। Distance from the centre of earth भी कम हो रहा है, इसकी वजह से जी बढ़ना चाहता है, लेकिन इसका फैक्टर डोमिनेंट है, इसकी वजह से ओवरऑल ऊपर से नीचे आते हुए इफेक्ट क्या नजर आता है, reduction in the value of g. Concept का फील आया? चलो अब देखते हैं, साबित भी करते हैं इसे, ठीक है। <clears throat> देखो हमने ये चीज मानी हुई है कि अर्थ हमारे पास एक स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है, और अगर हम अर्थ की डेंसिटी की वैल्यू लिखेंगे, mass of earth divided by volume of earth, ठीक है। अब अगर मुझे यहां से मास का वैल्यू चाहिए तो मास कैसे आएगा भाई, density multiply by volume of earth. और हमने माना हुआ है कि अर्थ हमारे पास एक कैसा है, स्फेरिकल बॉडी है, होता नहीं है अर्थ, माना हुआ है, ठीक है। अर्थ अंडे की तरह का होता है, आलू की तरह का, ठीक है, एलिप्टिकल बॉडी, अभी उस पर भी आते हैं। तो हमारे पास मास ऑफ अर्थ की इक्वेशन क्या बन जाएगी, Four upon three pi R cube multiply by rho. समझ आ गए भाई? आर से क्या मुराद है? रेडियस। रो क्या है? डेंसिटी। ये वही डेंसिटी है जो हमने लास्ट लेक्चर में ड्राइव भी की थी, 5.5 10 पावर 3 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। आ गया मास ऑफ अर्थ, ठीक है। अब जब हम gravitational acceleration at the surface of earth की बात करते हैं, ये जो इक्वेशन है, तो यहां पे ये आ गया g as it is multiply by mass of earth कितना आ रहा है, four upon three pi R E का cube multiply by rho, division में क्या आ गया जनाबे वाला, आर ई का स्क्वायर। यही आ रहा है भाई। देखो ये सरफेस ऑफ अर्थ की इक्वेशन है, इसके ऊपर मैंने क्या किया, सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर जो टोटल इफेक्टिव मास है यहां पे लिख दिया, और नीचे जो सेंटर ऑफ अर्थ से लेके यहां तक का फासला है वो यहां पे आ गया। भैया समझ गए? देखो फिर सुन लो, फिर सुन लो, अच्छे से समझ लो। इसी के नीचे इसको हम दोबारा से लिख लेते हैं ताकि आप परेशान ना हो और कॉन्सेप्ट का फील लेते रहो। देखो इसको हम हटाते हैं बच्चे। अब कर क्या लिए, हम सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर ये इक्वेशन लिख रहे हैं, तो सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर जी आया as it is, capital G आया as it is. Effective mass of earth कैसे निकलेगा, वहां से आएगा four upon three pi R E का क्यूब क्यों आ रहा है, क्योंकि भाई सेंटर से सरफेस तक का फासला कितना है, आर ई के बराबर, तो जनाब आ गया आर ई का क्यूब मल्टीप्लाई बाय रो। अच्छा अपॉन में क्या आ गया यहां पे हमारे पास, आर ई का स्क्वायर आ गया। समझ आती है? स्क्वायर से क्यूब कैंसिल हो गया, क्या बनता है four upon three pi rho multiply by g multiply by R E. कुछ रह तो नहीं गया, कुछ नहीं रह गया, ठीक है। अब मेरा बेटा हमने क्या करना है, अब आप आ रहे हो डेप्थ डी कवर करके अंदर आ रहे हो इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे Gravitational Acceleration की इक्वेशन आएगी, g prime will be equal to G M E prime divided by R E, या इसको डिवाइडेड बाय are square लिख दो सीधा सीधा। एम ई प्राइम से क्या मुराद है, इस पॉइंट पे इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ, समझना आर क्या है, यहां से लेके यहां तक का फासला, सेंटर ऑफ अर्थ से लेके उस पॉइंट तक का फासला जहां पे आपने जी का वैल्यू निकालना है। इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ इस पॉइंट पे क्या होगा भाई, जितना मास इस वाले छोटे स्फीयर का होगा, ये मास इस पॉइंट पे जी का वैल्यू डिफाइन करने में इफेक्टिव होगा, समझना। अगर आपको इस वाले पॉइंट का मास चाहिए तो भाई मास कैसे आ रहा है, देखो जरा यहां से मास कैसे आ रहा है, देखना मास कैसे आ रहा है, मास आ रहा है अगर आप डेंसिटी को मल्टीप्लाई कर दो इस पॉइंट के वॉल्यूम के, अरे भैया जब आप अंदर आ गए तो अर्थ का ये वाला वॉल्यूम रह गया सिर्फ इफेक्टिव वॉल्यूम। अरे भैया टोटल वॉल्यूम अर्थ का अपनी जगह है, लेकिन वो वॉल्यूम जिसका मास इस पॉइंट पे जी डिफाइन कर रहा है वो कम हो गया। तो यहां से अगर मैं इसको इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे इतने हिस्से का मास मिल जाएगा जो कि इफेक्टिव है, क्या करने में, जी डिफाइन करने में, बिल्कुल मिल जाएगा। तो अगर मैं इसको लेकर आता हूं, रो एज it is रहा क्योंकि डेंसिटी थ्रू आउट यूनिफॉर्म है, मल्टीप्लाई बाय यहां से क्या आ जाएगा four upon three pi R E minus D का क्यूब। समझना ये बात अच्छे से, समझ रहे भाई साहब? ये पता है हम कर क्या रहे हैं, ये हम वही यूनिटरी मेथड लगा रहे हैं जो हमेशा लगाते आए हैं।
मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको यहां पे कॉन्सेप्ट का फील आ जाए। देखो डेरिवेशन तो हो जाएगी, कॉन्सेप्ट को फील करना। अगर आपके पास 10 पेंसिलें या 10 मार्कर 1000 रुपए के हैं, तो दो मार्कर कितने के हुए? 200 रुपए के। कैसे पता चला? 10 मार्कर 1000 रुपए के थे तो एक मार्कर हुआ 100 रुपए का, 2 से मल्टीप्लाई किया तो दो मार्कर हो गए 200 के। आपको ये जो डेंसिटी है, डेंसिटी बेसिकली क्या चीज है? ये ये डेंसिटी है किलोग्राम पर मीटर क्यूब, यानी कि एक मीटर क्यूब पे कितना किलो मास है, एक मीटर क्यूब पे कितना किलो मास है, समझना। एक मीटर क्यूब वॉल्यूम पे अर्थ का कितना किलो मास है, वो ये चीज है। इसको अगर आप अर्थ के टोटल वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दोगे तो अर्थ का टोटल मास मिल जाएगा। अगर इसको मैं इस छोटे से स्फेरिकल वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करूंगा जो कि इफेक्टिव वॉल्यूम है, तो अर्थ का सिर्फ ये मास मिलेगा। तो मैं यही तो कर रहा हूं, ये अर्थ की डेंसिटी है पर मीटर क्यूब में अर्थ का कितना किलोग्राम मास है, ये रहा। जो छोटा सा स्फेरिकल वॉल्यूम है जिसका मास अभी इफेक्टिव है, उसको यहां से मल्टीप्लाई किया तो मुझे उतने हिस्से का इफेक्टिव मास मिल गया, वो यहां पे आ गया। तो ये बेसिकली क्या हो गया, छोटे से हिस्से का वॉल्यूम उसको डेंसिटी से मल्टीप्लाई किया तो वो इफेक्टिव मास मिल गया, आ गया यहाँ पे। अब अगर मैं इसके अंदर पुट करता हूं ये सारी वैल्यूज जो भी अभी पढ़ी हमने, तो जनाब G prime will be equal to G effective mass of earth कितना आया, rho multiply by four upon three pi, और आगे आ गया आर ई माइनस डी का क्यूब, क्योंकि स्फीयर छोटा हो गया तो आर ई माइनस डी अब इसका रेडियस रह गया, इफेक्टिव रेडियस जो कि distance from the centre of earth है। आर क्या है, distance from the centre of earth which is R E minus D, और ऊपर क्या आ गया हमारे पास, स्क्वायर आ गया। ये स्क्वायर से क्यूब हमारे पास क्या हो गया, मर गया। तो क्या बनता है जनाबे वाला, ये बनता है हमारे पास four upon three pi rho multiply by G multiply by R E minus का डी। चेक कर लो भाई, four upon three pi as it is, rho as it is, capital G as it is, R E minus का डी। इसको आपने कह दिया this is equation 1, इसे कह दिया आपने this is equation number 2। और मैंने आपको यहां पे एक बात अभी लिखवाई थी, वो भी देख ले। मैंने कहा था ऊपर से नीचे आते हुए इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ कम होता है तो जी कम होता है, ऊपर से नीचे आते हुए distance from the centre of come earth कम होता है तो जी बढ़ता है। नेट इफेक्ट कम होना क्यों दिखता है, क्योंकि मास का कंपोनेंट डोमिनेंट है। चेक कर लो जरा यहां पे, देखो यहीं पे नजर आ रहा है, जो ऊपर से नीचे आते हुए ये, ये देखो जरा, जो इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ कम हो रहा है वो क्यूब टाइम्स है, और जो distance from the centre of earth कम हो रहा है वो स्क्वायर टाइम्स है। तो इन दोनों में डोमिनेंट फैक्टर कौन सा हुआ, ऊपर वाला। ये आर ई माइनस जी के क्यूब पे डिपेंड कर रहा है, ये आर ई माइनस जी के स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है। पॉइंट समझ आ रहा है? तो ऊपर से नीचे आते हुए जो इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ कम हो रहा है वो क्यूब टाइम्स कम हो रहा है, ये इसकी वजह से जो बढ़ना है वो स्क्वायर टाइम बढ़ रहा है, तो ये वाला फैक्टर क्या हो गया, डोमिनेंट हो गया। ज्यादा कॉन्सेप्चुअल तो नहीं होता जा रहा, बेसिक बेसिक बातें बस जमा कर रहे हैं, ठीक है। अब इन दोनों इक्वेशन को आपने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। देखो भैया अगर इन दोनों इक्वेशन को हम डिवाइड करते हैं तो क्या बनता है, यहां देख लेते हैं।
इन दोनों को अगर हम डिवाइड करते हैं, G prime divided by G will be equal to, G prime क्या आ गया, four upon three pi rho into G into R E minus का डी अपॉन में आ गया फोर अपॉन थ्री पाई, कहां चला गया भाई, ये रहा, rho multiply by G multiply by R E, ये मर गया, ये मर गया, ये मर गया, ये मर गया। G prime divided by G will be equal to R E minus का D divided by R E. चलो इतना हिस्सा कॉपी करो, आगे चलते हैं, कुछ नई बातें समझते हैं। अब देखो मेरा बेटा, हमने जो हमारी इक्वेशन ड्राइव की वो क्या निकल के आई है, वो हमारे पास आई है G prime divided by G will be equal to R E minus का D divided by R E. यहां से अगर हम आगे लेके चलेंगे बन जाएगा G prime will be equal to G into R E minus का D divided by R E. अगर मैं वहां पे एलसीएम को ब्रेक कर दूं, ये बन जाएगा हमारे पास R E divided by R E minus का D divided by R E, ये मर गया, क्या बनता है G prime will be equal to G into one minus D divided by R E. ये वाला आपके पास इक्वेशन हमेशा ट्रू है, यानी कि अगर मैं जल्दी से समअप करूंगा तो एल्टीट्यूड के अंदर one minus two H upon R E वाली इक्वेशन आप तब लगाते हो जब एच बहुत छोटा हो। डेप्थ में एक ही इक्वेशन है, हमेशा ट्रू रहेगी, क्योंकि इसके अंदर हमने ऐसा कोई अजम्पशन नहीं लिया इसे ड्राइव करते हुए। बस एक चीज कॉन्सेप्ट का फील के लिए बता दी मैंने, जहन में रखेंगे ऊपर से नीचे आते हुए इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ भी चेंज हो रहा है, distance from the centre of earth भी चेंज हो रहा है, लेकिन distance from the centre of earth अकेला स्क्वायर टाइम चेंज करा रहा है, वो क्यूब टाइम चेंज करा रहा है। इस वजह से आर ई माइनस डी का फैक्टर मास वाला बचता है, जो कि जी का वैल्यू कम करने का सबब बन रहा है। पॉइंट समझ आ गया। अब यहां से यहां देखो गौर पे, इसको देखो गौर से, ये आर ई माइनस डी क्या है मेरा बेटा, what is this R E minus D? क्या मैं इसे कह सकता हूं this is are? Are क्या था? Distance of the point from the centre of earth. Check करो, सेंटर ऑफ अर्थ से अभी बनाया था ना, ये था, ये सेंटर ऑफ अर्थ था, ये सरफेस था, ये पॉइंट था, यहां से यहां तक का फासला क्या था डी, तो ये क्या था आर ई माइनस का डी, क्योंकि ये पूरा क्या था आर ई था। तो ये आर ई माइनस डी क्या है, distance from the centre of earth. देखो ये जी कांस्टेंट है, ये आर ई कांस्टेंट है, ये क्या है सरफेस के ऊपर Gravitational Acceleration 9.8, ये क्या है 6400 किलोमीटर। तो यहां से आपको नजर आ रहा है G prime is directly proportional to R. समझ आ रहा है आर क्या है, आर क्या चीज है, distance from the centre of earth. समझ आ गई। तो जैसे जैसे distance from the centre of earth कम होगा तो जी का वैल्यू क्या होगा, कम होगा, आर कम होगा, जी का वैल्यू क्या होगा, कम होगा। तो यहां पे अगर हम यही चीज देखेंगे तो G prime is directly proportional to R. ये इक्वेशन हमने कहां पे ड्राइव की है, for below the surface of earth, below the surface of earth के लिए हमने ये इक्वेशन ड्राइव की है, और इसको हम कहेंगे this is for R less than equal to R E. R क्या है, this R is distance from the centre of earth. तो जब तक सेंटर ऑफ अर्थ से आर ई से कम है, यहां से यहां तक आर ई है, तो आर ई से कम का मतलब क्या है कि आप अंदर अंदर हो, तो अंदर अंदर ये चलता है, बाहर बाहर ये चलता है। समझ आ गई बात की? अभी इसके ग्राफ भी पढ़ने हैं हमने, चलो कॉपी कर लो। अब इसका सवाल देखते हैं। अब देखो मेरा बेटा, आपके सामने मैंने एक क्वेश्चन मेंशन किया है, कहता है at what distance from the centre of earth does the gravitational acceleration has one half the value that it has on the earth surface. तो कहता है जी प्राइम हाफ जी के बराबर कब होगा? हमें पता है जी सरफेस ऑफ अर्थ पे होता है, तो पूछ रहा है जी प्राइम हाफ जी के बराबर कब होगा। अभी तक हम ये बात स्टैब्लिश कर चुके हैं कि सरफेस ऑफ अर्थ पे मैक्सिमम वैल्यू होती है, ऊपर जाने से भी जी कम होता है, नीचे जाने से भी जी क्या होता है, कम होता है। ऊपर जाने से जी कम होता है क्योंकि distance from the centre of earth बढ़ रहा होता है, तो G is inversely proportional to R square. नीचे जाने से जी कम होता है क्योंकि इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ कम हो रहा होता है। समझ आ गई? अच्छा, अब जो मैं कहानी बता रहा हूं ना, आप जरा नोट करना कि क्या आपको ये कहानी अच्छे से क्लियर हुई या नहीं। ये है मेरा बेटा हमारे पास हमारा सेंटर ऑफ अर्थ, ठीक है। ये है भैया हमारे पास हमारा सरफेस ऑफ अर्थ, और सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर जी का वैल्यू क्या है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगर मेरा बेटा मैं सरफेस ऑफ अर्थ से नीचे की तरफ आता हूं, डेप्थ कवर करता हूं, सेंटर की तरफ जाता हूं, यहां पे कोई पॉइंट आ गया, मान लो this is some point A, तो यकीनन कोई ना कोई पॉइंट आएगा जहां पे जी का वैल्यू हाफ जी के बराबर रह जाएगा, हाँ या ना? अरे भाई सेंटर ऑफ अर्थ के ऊपर तो जी का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। क्यों सर? अरे भैया अभी निकाला था आपने डेप्थ की क्या इक्वेशन निकाली, G G dash equal G prime into G into one minus D divided by R E. G prime equal G into one minus D by R E. D से क्या मुराद है, डेप्थ। जब आप सेंटर पे आ जाओगे तो सेंटर पे डेप्थ क्या होगी, आर ई के बराबर। सोच के देखो, डेप्थ कहां से निकालते हैं, सरफेस से। जब आप सरफेस से चलते चलते सेंटर पे आ गए, यहां से चलते चलते यहां पे आ गए, तो ये कितना हो गया, आर ई हो गया। यहां आर ई रखोगे, आर ई से आर ई मर गया, one, one minus one zero, तो सेंटर पे क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि डी क्या हो जाता है, आर ई के बराबर। या एक और आंसर आपको दिया जाए, क्योंकि आपके पास जो इफेक्टिव मास ऑफ अर्थ है वो कितना हो जाएगा, जीरो। जब आप यहां पे आ जाओगे तो अर्थ का कोई मास बचेगा ही नहीं जो डिफाइन करेगा, ठीक है। खैर, तो अभी आप सरफेस के ऊपर हो, सरफेस से अगर मैं नीचे आता हूं तो यहां पे जी था, कम होना शुरू होगा, होते होते कोई पॉइंट आएगा जहां पे जी का वैल्यू क्या हो जाएगा, हाफ। और अगर मैं सरफेस से ऊपर जाता हूं, सरफेस पे जी का वैल्यू 9.8 है, ऊपर जाता हूं तो भी जी क्या होगा, कम होना शुरू होगा, होते होते यहां कहीं पे एक कोई पॉइंट आएगा जहां पे जी का वैल्यू क्या रह जाएगा, हाफ जी। बोलो ये पॉइंट क्लियर है, हाँ या ना? यानी कि सरफेस से ऊपर जाने पर भी ये पॉइंट आएगा, सरफेस से नीचे जाने पर भी ये पॉइंट आएगा। तो हम दोनों तरह से सॉल्व करके देख लेते हैं। पहले मैं पॉइंट ए के लिए काम करता हूं, फिर मैं पॉइंट बी के लिए काम करता हूं, ठीक है भैया। ये एच है, ये डी डिस्टेंस है, और ये, ये जो सेंटर से लेके यहां तक का फासला है ना, ये सेंटर से लेके यहाँ तक का फासला ये हमारे पास कितना है भाई, आर ई है। तो जनाब ये कितना हो जाएगा, this will be R E minus का डी, इसमें से इसे निकाल देंगे, सही है। और ये टोटल कितना हो जाएगा, ये टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक कैसे आएगा भाई, आर ई प्लस एच, सीख चुके हैं ये तो हम अभी भी, ठीक है। चलो अगर मैं पॉइंट ए के लिए काम करता हूं, देखो जरा, अगर आपको ये एक सवाल समझ में आता है तो सारे क्वेश्चंस हो गए इसके। ये एक सवाल, G prime will be equal to G into one minus D divided by R E, जो कि हम, हमारा हमेशा वैलिड फॉर्मूला है डेप्थ के लिए। जी प्राइम सवाल वाले ने कहा कितना हो रहा है, half G, half G equal G into one minus D divided by R E. G से जी मर गया, हाफ को वहां कर दो, डी अपॉन आर ई को यहां कर दो, तो D divided by R E will be equal to one minus का हाफ हो जाएगा। ये वन माइनस का हाफ कितना होता है, हाफ हो जाता है। यानी कि भाई साहब D will be equal to, D will be equal to R E divided by two. अब ये आपने निकाली है डेप्थ, डेप्थ कहां से आती है, from the surface of earth. आप सरफेस ऑफ अर्थ से आर ई बाई टू नीचे आओगे तो वो पॉइंट आएगा जहां पे जी का वैल्यू आधा होता है। अगर सेंटर से निकालना है, यही पॉइंट सेंटर से निकालना है, तो भैया from the centre of earth, from the centre of earth इस पॉइंट की वैल्यू कैसे आएगी भाई साहब, ये टोटल कितना है आर ई, ये डी निकाल दो इसमें से, तो from the centre of earth R E minus का डी, तो बनेगा आर ई माइनस का डी कितना है आर ई बाय टू, यहां टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो टू आर ई माइनस का आर ई कितना होता है R E divided by two. तो सेंटर ऑफ अर्थ से कितना फासले पर है पॉइंट, आर ई बाई टू। इसलिए कि भाई ये एक स्पेशल पॉइंट है जिसमें ऊपर भी आर ई बाई टू आ रहा है, नीचे भी आर ई बाई टू आ रहा है। लाजमी नहीं है दोनों आंसर सेम है। खुद सोचो, अगर यहां पे कोई ऐसा पॉइंट होता जो ऊपर से one by four R E नीचे आने पे आता, तो नीचे से उसका फासला कितना होता, थ्री बाई फोर आर ई। तो इसको रट्टा नहीं मार लेना, ठीक है, समझ आ गई। सरफेस से निकाला तो ये आया, सेंटर से निकाला तो ये आया। अब अगर पॉइंट बी के लिए काम करेंगे तो पॉइंट बी के लिए हमें फॉर्मूला पता है, G prime equal G into R E divided by R E plus H का होल स्क्वायर, सही है। और जी प्राइम की जगह क्या आ जाएगा, हाफ जी, जो सवाल की कंडीशन है, जी से जी मर गया। अगर मैं दोनों तरफ अंडर रूट लेता हूं तो one divided by under root two will be equal to R E divided by R E plus का एच, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो आर ई प्लस का H will be equal to under root two R E, ठीक है। अभी इसको रहने दो, मैंने क्यों करा है ये, R E as it is आया plus H as it is आया, under root two R E कितना होता है one point four one four R E, इस आर ई को वहां ले जाओ तो H will be equal to one point four one four R E minus का आर ई, दोनों को माइनस कर दिया तो H will be equal to point four one four R E. H क्या है, सरफेस ऑफ अर्थ से zero point four one four time the radius of earth ऊपर जाओगे तो वो पॉइंट आएगा जहां पे Gravitational Acceleration का वैल्यू क्या रह जाएगा, हाफ रह जाएगा। ये क्या करा है सर आपने, अगर मैं आपसे बोलूं इस पॉइंट का वैल्यू बताओ from the centre of earth, तो कैसे निकालोगे आप, आर ई प्लस एच करके निकालोगे, जो एच आया उसमें आर ई क्या करोगे, जोड़ दोगे, तो ये तो किया हुआ है। This is the value of point B from the centre of earth, this is the value of point B from the surface of earth, this is the value of point A from surface of earth, this is the value of point A from centre of earth. समझ आ गई।
अब सर अगर इस तरह का सवाल आए, मैंने हर तरह का केस करके दिखा दिया क्योंकि ऊपर भी पॉइंट है नीचे भी पॉइंट है। अगर ये सवाल आए इसमें मेंशन ना हो कि सर हमें कौन सा पॉइंट निकालना है जहां पे जी का वैल्यू हाफ हो रहा है, क्योंकि वो सरफेस से ऊपर भी है नीचे भी है, अव्वल तो आपको हमेशा मेंशन करके देगा वो। अगर मेंशन ना किया जाए तो आप हमेशा सरफेस से ऊपर वाला पॉइंट निकालोगे, जहन में रखना, नोट कर लेना। बाय डिफॉल्ट अगर बोला जाए कि जी का value one by three times of g हो गया है, बताएं सेंटर ऑफ अर्थ से वो पॉइंट कितने फासले पे है, तो आप हमेशा सरफेस से ऊपर वाला पॉइंट लोगे, ये बाय डिफॉल्ट कंडीशन है। अदरवाइज सरफेस से नीचे भी पॉइंट एग्जिस्ट करेगा, मैंने दिखा दिया। पॉइंट क्लियर हो गया, चलो छाप लो, आगे चलते हैं। अब मेरे बच्चे आपके सामने मैं दो क्वेश्चंस मेंशन कर रहा हूं, ये दो क्वेश्चन आपने अच्छे से देखने हैं और इसके बाद मैं आपको इसका ग्राफ पढ़ाऊंगा। तो ये क्वेश्चन और ये पुराना बैकग्राउंड सारी इंफॉर्मेशन को लेते हुए हम ग्राफ पढ़ेंगे ना, तो आपको कॉन्सेप्ट का ना जबरदस्त फील आएगा कि हमने क्या चीज पढ़ी है। देखो क्वेश्चन पहला ये है कि भाई अगर आपको ये पता है कि सरफेस ऑफ अर्थ पे जी का वैल्यू कितना है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। मैं कह रहा हूं कि अगर मैं सरफेस से ऊपर जाता हूं कितना, मान लो 100 मीटर, कितना ऊपर जाता हूं, 100 मीटर ऊपर जाता हूं, बताओ वहां पे जी प्राइम का क्या वैल्यू होगा और जी प्राइम का जो भी वैल्यू होगा उससे आप क्या कैलकुलेट करोगे, डेल्टा जी कैलकुलेट करोगे। डेल्टा जी मतलब variation in the value of g. दूसरा सवाल यह है अगर मैं सरफेस ऑफ अर्थ से 100 मीटर नीचे जाता हूं तो वहां पे जी प्राइम का क्या वैल्यू होगा और आप मुझे बताओगे डेल्टा जी यानी कि variation in the value of g. अब देखो भैया आप यहां पे जो काम करोगे तो बेटे आप ऊपर जाते वक्त अब one minus two h upon R E वाला फॉर्मूला आराम से इस्तेमाल कर सकते हो। क्यों? क्योंकि भैया आपको ये बात पता है कि जो रेडियस ऑफ अर्थ है ये अपने पास है 6400 किलोमीटर्स, यानी कि 6.4 इंटू टेन की पावर 6 मीटर। अभी 100 मीटर उसके मुकाबले में बहुत छोटी मोटी चुन्नी मुन्नी सी वैल्यू है, तो हम यूज कर सकते हैं। तो g prime will be equal to g into one minus का two h divided by R E, R E six point four into ten की पावर 6 मीटर, यहां से आएगा आंसर। डेप्थ के लिए हम करेंगे तो g prime will be equal to g into one minus D कितना है 100 divided by R E, R E बोले तो 6.4 point four into ten to the power six, यहां से आएगा आंसर। सेट है, जल्दी से आंसर निकालो, मैं भी निकाल लेता हूं आंसर इसका अपने एंड पर। अब बच्चे देखो अगर आपने इसको कैलकुलेटर से यूज करते हुए ये आंसर निकाला होगा तो 100 मीटर ऊपर जो आपके पास आया होगा that is something like this. मैंने इसको जान पूछ के 4-5 डेसिमल प्लेस तक लिया है और डेप्थ के अंदर आपके पास ये आंसर आ रहा होगा। जब आपने डेल्टा जी निकाला जो वेरिएशन है दोनों के लिए तो वो इस तरह से आ रहा है। आपने सीखा गया, आपने ये चीज नोट करी कि 100 मीटर ऊपर जाने पे जो Gravitational Acceleration का वैल्यू चेंज हो रहा है वो 0.0004 हो रहा है और 100 मीटर ही नीचे जाने पे 0.0002 चेंज हो रहा है। तो यहां से देख के हमें ऐसा लग रहा है कि अगर हम सरफेस ऑफ अर्थ से जितना ऊपर जाते हैं, अगर सरफेस ऑफ अर्थ से उतना ही नीचे जाएंगे तो ऊपर g का वैल्यू ज्यादा कम होगा और नीचे g का वैल्यू कम कम होगा। ऐसे ही है जो हमारे पास हमारे, अ, प्रोविंस के अंदर, Sindh के प्रोविंस की गालिबन जो लास्ट किताब थी उसमें उन्होंने एक जुमला लिखा भी था। मैं बताता हूं उन्होंने क्या सोच के लिखा था और वो बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, ठीक है, अभी साबित करेंगे, पूरा कॉन्सेप्ट फील करना, फिर ग्राफ से भी आपको फील कराऊंगा। लिखा हुआ ये था कि at same points above the surface of earth the value of g will decrease at a faster rate than for the same points below the surface of earth. अगर आप ऊपर जितने फासले पे एक पॉइंट लो, नीचे उतने ही फासले पे एक और पॉइंट लो, तो ऊपर g का वैल्यू फास्टर रेट पे डिक्रीज होगा, नीचे जाते हुए g का वैल्यू स्लो रेट पे डिक्रीज होगा। और उन्होंने जो मिसाल दी थी ना, वो मिसाल उन्होंने दी थी यहां से, मैं आपको दिखाता हूं मिसाल। उन्होंने बोला हाइट h के लिए जो हमारी इक्वेशन है that is g equal g prime equal g into one minus two h divided by R E, सही है। अब जरा देखना, g prime will be equal to g minus का g multiply by two h divided by R E. अगर मैं g को वहां ले जाऊंगा तो जनाब g prime minus का g will be equal to g multiply by two h divided by R E. G prime minus g, इसको हम कहते हैं डेल्टा g। क्या कहते हैं? Delta g। G multiply हो रहा है क्या होगा? Divide. Delta G divided by G will be equal to minus का two H upon R E. ये चीज मेरा बेटा कहलाती है fractional change in gravitational acceleration. Fractional change से क्या मुराद है? जो चेंज है डिवाइडेड बाय जो इनिशियल वैल्यू है, this is fractional change. इसी को मल्टीप्लाई कर दोगे 100 से, delta G by G multiply by 100, तो वो परसेंटेज चेंज हो जाएगा। तीन चीजें जहन में रखना, delta G final minus initial, fractional change कितना चेंज आया डिवाइडेड बाय क्या इनिशियल वैल्यू थी, percentage change delta G by G multiply by 100, तो ये आ गया minus two H upon R E. अब अगर मैं यही काम डेप्थ के लिए करूंगा तो G prime will be equal to G into one minus D divided by R E, bracket के अंदर भेजना इसको जरा, तो G prime will be equal to G minus का G into D upon R E, इसको यहां ले आओ तो क्या बनता है, delta G will be equal to minus का, अच्छा यहां मैंने माइनस उड़ा दिया क्या, माइनस था ना यहाँ पे, ठीक है, ये इधर आएगा माइनस बचेगा, वहां माइनस उड़ा दिया था मैंने, यहां भी मैंने माइनस उड़ा दिया, <laughs> माइनस का G into D upon R E, इस g को नीचे ले आओ तो इसका फ्रैक्शनल चेंज क्या आ रहा है, माइनस का d upon R E. अब जरा समझना कि उन्होंने वहां पे ऐसी बात क्यों कही, गौर से सुनना। अगर आप जितना ऊपर जाते हो उतना ही नीचे जाते हो तो भाई इसकी जगह पे d की जगह पे मैं y लिख देता हूं कि मान लो आप ऊपर कितना गए नीचे कितना गए y, और यहां पे h की जगह पे भी क्या लिख देता हूं y। आप ऊपर भी कितना गए y और नीचे भी कितना आए y। तो आप नोट करो ऊपर जाते हुए जो चेंज है वो टू टाइम्स आ रहा है नीचे आने के मुकाबले में। गौर से देखो, अगर आप ऊपर वाई गए और सरफेस से नीचे भी वाई गए तो ऊपर जाने वाला जो चेंज आ रहा है, जो चेंज आ रहा है ये टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, और नीचे जाने वाला जो चेंज है वो टू से मल्टीप्लाई नहीं हो रहा। तो यहां से देखते हुए बज़ाहिर यही लग रहा है कि ऊपर जाते हुए जो जी का वैल्यू है वो फास्टर रेट पे डिक्रीज करेगा नीचे के मुकाबले में। मैंने Sindh बोर्ड की पुरानी किताब का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप इसको चेक भी करना जाके, ठीक है। तो नजर आ रहा है ना वो टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो फ्रैक्शनल चेंज दिख रहा है, ट्वाइस है नीचे के मामले में। अब यहां सबसे बड़ा भंड क्या है? सबसे बड़ा भंड ये है भाई, आप जो इक्वेशन यूज कर रहे हो ये इक्वेशन तो तब तक वैलिड है जब तक h is way less than R E. तो या तो आप ये कहो कि ये बात जो हम कर रहे हैं तब तक तो ट्रू है जब तक एच आर ई के मुकाबले में बहुत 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 क्या है, छोटा है, वरना ये बात उलट पड़ जाती है। चेक करो, अब अगर हम यही काम इस तरह से करें, अगर मैं आपको कहता हूं मिसाल के तौर पे, आप गौर से सुनना, अब क्वेश्चन नंबर टू, अगला क्वेश्चन, अगर आप सरफेस ऑफ अर्थ से ऊपर जाते हो, कितना ऊपर कि आप रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर हाइट कवर करते हो, और आप सरफेस ऑफ अर्थ से नीचे आते हो, कितना नीचे कि आप रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर डेप्थ कवर कर लेते हो, तो मुझे बताओ जी का वैल्यू क्या होगा। तो भाई साहब हमें पता है अगर हम हाइट के लिए काम करेंगे तो हम तो जनरल इक्वेशन यूज करेंगे, G prime is equal to G multiply by R E upon में आर ई प्लस एच, तो एच की जगह पे क्या आ गया, आर ई आ गया, और ऊपर क्या है, स्क्वायर है, ठीक है भैया। ये हो जाएगा G R E divided by two R E, ऊपर क्या आ गया, स्क्वायर, आर ई से आर ई क्या हो गया, मर गया, वन अपॉन टू का स्क्वायर वन बाय फोर, यानी कि क्या आ रहा है, वन बाय फोर जी आ रहा है, वन बाय फोर जी आ रहा है आपके पास। जब आप कितना ऊपर गए, रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर ऊपर गए, तो वहां पे Gravitational Acceleration का वैल्यू कितना आ रहा है, वन बाय फोर जी। अगर मैं आपसे बोलूं डेल्टा जी बताइए, डेल्टा जी कैसे आता है, फाइनल माइनस इनिशियल, तो भाई फाइनल कितना आ रहा है, जी बाय फोर, इनिशियल कितना था सरफेस पे, जी था, एलसीएम सेम करने के लिए फोर से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो जी माइनस फोर जी कितना हुआ, माइनस का थ्री बाय फोर जी, यानी कि three by four G change हो गया, डिफरेंस आया थ्री बाय फोर जी का, सेवेंटी फाइव परसेंट वैल्यू चेंज हो गई। अब जरा डेप्थ में आना, <clears throat> इतना ही डिस्टेंस डेप्थ में कवर करो जरा, एक ही फॉर्मूला है, G into one minus D divided by R E, और डी कितना कवर कर लिया आपने, आर ई के बराबर, आर ई फॉर्मूले का आ गया, आर ई से आर ई मर गया, वन वन जा वन, आर ई से आर ई गया तो वन आ गया, ठीक है, वन माइनस वन जीरो, क्या आंसर आ रहा है, जीरो। अगर आपसे पूछता हूं आप डेल्टा जी बताओ तो G prime minus G, G prime कितना आ रहा है, जीरो माइनस जी, कितना चेंज आया, जी का चेंज आ गया। यानी कि अगर आप सरफेस ऑफ अर्थ से ऊपर रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर गए तो जी चेंज हुआ 75%, जी डिक्रीज हुआ 75%। अगर आप रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर ही सरफेस से नीचे आ गए तो जी चेंज हो गया पूरा 100%। तो यहां पे अब आप नोट करो क्या दिख रहा है कि ऊपर जाते हुए स्लो रेट पे डिक्रीमेंट आ रहा है, क्योंकि यहां तो अब तक जीरो हुआ ही नहीं है, यहां तो अब तक वैल्यू एग्जिस्ट कर रही है, और नीचे वो कम होते होते जीरो हो गया, तो ऊपर आहिस्ता कम हुआ, नीचे तेजी से हुआ। तो अब कंफ्यूजन का लुब्बे लुबाब क्या है? जब तक एच आर ई के मुकाबले में बहुत छोटा होगा तब तक ऊपर जाते हुए G will decrease at a faster rate और नीचे आते हुए G will decrease at a slower rate. जब एच का वैल्यू आर ई से कंपेरेबल होना शुरू हो जाएगा तो ऊपर जाते हुए g का रेट कम हो जाएगा और नीचे जाते हुए g का रेट तेज हो जाएगा और g तो आर ई पे जीरो ही हो जाएगा। पॉइंट समझ आ गया? अब इसका ग्राफ देखते हैं और ग्राफ पे देखो यही इंफॉर्मेशन आपको कितने जबरदस्त तरीके से शो की हुई है। अब देखो मेरा बेटा, अगर हम Gravitational Acceleration का ग्राफ बनाते हैं from the distance from the centre of earth से, एक एक्सिस पे हमने ले लिया distance from the centre of earth, एक पे ले लिया Gravitational Acceleration. तो भैया जो हमारा ग्राफ बनता है ना वो कुछ इस तरह से बनता है, ये कुछ ऐसा बनता है हमारा ग्राफ। अब ये जो पॉइंट है ना मेरा बेटा, ये हमारे पास है रेडियस ऑफ अर्थ का पॉइंट, ये हमारे पास है पॉइंट जीरो और ये आप आगे जा रहे हो टुवर्ड्स इंफिनिटी। ये मेरा बेटा हमारे पास यहां पे, यहां पे हमारे पास है g का value G equal G M divided by R E का स्क्वायर। ये पॉइंट है आपका सरफेस ऑफ अर्थ। अगर आप सरफेस से इधर पीछे की तरफ जाओगे, यानी कि distance from the centre of earth कम हो रहा है तो g का वैल्यू भी कम हो रहा है। आगे जा रहे हो तो distance from the centre of earth क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो यहां से आगे जा रहे हैं तो distance from the centre of earth क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। दोनों केस में g का वैल्यू क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। बस फर्क क्या है, फर्क इनके रिलेशन में, और हमने दोनों रिलेशन अभी ड्राइव किए हैं। जब आपके पास सरफेस ऑफ अर्थ से आप बाहर की तरफ जा रहे हो, आगे जा रहे हो, आपके पास g is inversely proportional to R square. जब आपके पास r greater than r है और ये है आपका रेडियस ऑफ अर्थ, यानी कि जब आप सरफेस ऑफ अर्थ से बाहर की तरफ जा रहे हो, यहां पे आपके पास क्या है, this is g is directly proportional to r। जब आप सरफेस ऑफ अर्थ से अंदर की तरफ आ रहे हो, यानी कि मैं कहूंगा r is less than equal to the radius of earth, जब आप डेप्थ कवर कर रहे हो। ये केस है जब आप क्या कर रहे हो, डेप्थ कवर कर रहे हो। ये केस है जब आप क्या कर रहे हो, Altitude कवर कर रहे हो। पॉइंट समझ आ रहा है भाई साहब? ये देखो लीनियर रिलेशन है तो स्ट्रेट लाइन बन रही है। ये कैसा है, इनवर्स स्क्वायर रिलेशन है, नजर आ रहा है, इनवर्स स्क्वायर रिलेशन है, no straight line over here. सही है, कहानी वही हो रही है। ये g का मैक्सिमम वैल्यू है, that is 9.8 metre per second square at the surface of earth. जब आप सरफेस से पीछे जा रहे हो, this is towards the centre of earth, जहां पे आपका रेडियस ऑफ अर्थ इफेक्टिव क्या हो जाएगा, जीरो। जाहिर है सेंटर ऑफ अर्थ से सेंटर ऑफ अर्थ का फासला क्या होगा, जीरो।
ये आप सेंटर ऑफ अर्थ की तरफ जा रहे हो तो आपके पास जी का वैल्यू देखो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। आप यहाँ पे आ जाओगे तो ये जी का वैल्यू है, यहाँ आ जाओगे तो ये जी का वैल्यू है, और सेंटर ऑफ अर्थ पे आके आपका इफेक्टिव जी का वैल्यू क्या हो जाता है, जीरो। जब आप सेंटर ऑफ अर्थ से दूर जा रहे हो तो जी का वैल्यू तब भी क्या हो रहा है, मतलब सरफेस ऑफ अर्थ से दूर जा रहे हो तब भी जी का वैल्यू क्या हो रहा है, कम हो रहा है। लेकिन कितना ऊपर जाना पड़ेगा जी का वैल्यू जीरो करने के लिए, इन्फिनिटी। इन्फिनिटी कितना ऊपर जाना पड़ेगा, इन्फिनिटी, बहुत दूर जाना पड़ेगा, क्योंकि ये आहिस्ता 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 कहीं जाके जीरो की तरफ जा रहा होगा। पॉइंट समझ में आ गया। अब मैंने आपको क्या बात बताई, जब तक आपका ऊपर वाले पॉइंट छोटे छोटे फासले पे लोगे तो ऊपर फास्टर रेट पे डिक्रीज होगा, नीचे स्लो रेट पे होगा। देखो इस वाले ग्राफ का ना ग्रेडियंट देखना, ये मैं टेक्निकल बात बता रहा हूं, समझ में आ जाए एक ही दफा में तो बहुत अच्छी बात है, वरना जाने तो किताब में कहीं नहीं लिखी हुई। इसका ग्रेडियंट देखो, स्टार्ट में कितना स्टीप है, शार्प ग्रेडियंट है। आगे जाते जाते इसका ग्रेडियंट देखो एक्स के पैरेलल हो रहा है, हाँ या ना। यहां ग्रेडियंट क्या बता रहा है, यहां ग्रेडियंट बता रहा है delta G per unit R. जैसे जैसे आप एक कदम सेंटर ऑफ अर्थ से दूर जाते हो, भाई आगे जाने का मतलब क्या, आप सेंटर ऑफ अर्थ से दूर जा रहे हो, जैसे जैसे आप एक कदम सेंटर ऑफ अर्थ से दूर जा रहे हो, फॉल ऑफ Gravitational Acceleration कितना आ रहा है। तो देखो यहां पे स्टार्ट में ग्रेडियंट स्टीप है, जैसे जैसे आगे जा रहे हो ग्रेडियंट कम होता जा रहा है। पॉइंट समझ आ गया, ग्रेडियंट मतलब स्लोप। तो स्टार्ट के अंदर रैपिड डिक्रीमेंट आता है, आगे जाते जाते जो डिक्रीमेंट होता है वो बेसिकली क्या होता है, कम होना शुरू हो जाता है, और फिर आपके बाद नीचे फास्टर रेट पे होता है और ऊपर स्लोअर रेट पे होता है। समझ आ गई। ये हमारे पास था variation in the value of G due to altitude and due to depth. ठीक है, अब एक हमारे पास और इसमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट आता है, that is the concept of shape. हमें ये बात पता है कि भैया अर्थ जो है ना वो हमारा परफेक्ट स्फेयर नहीं है। जब स्फेयर नहीं है, आलू जैसा है, तो उसकी वजह से भी जी के वैल्यू में चेंजिंग आती है। देख लेते हैं जल्दी से, छोटा सा पार्ट है। अर्थ को ऐसा होना चाहिए, ऐसा है नहीं, अर्थ है कुछ ऐसा, ये कुछ जी बेटे अर्थ ऐसे कुछ बेहुदा सा है, आपने बिल्कुल सही देखा। ठीक है, अब समझना जरा, ये वाला जो पॉइंट है ना मेरा बेटा, ये आपके पास होते हैं पोल्स। ये क्या होते हैं, पोल्स होते हैं, समझना, ये पोल्स है सारे। ठीक है, ये अर्थ का सेंटर है। तो मेरा बेटा एक आपके पास सेंटर से लेके पोल तक का फासला है जिसे हम कहते हैं पोलर रेडियस। एक आपका सेंटर से लेके इधर तक का फासला है जिसे आप कहते हो इक्वेटोरियल रेडियस। क्या कहते हैं, इक्वेटोरियल रेडियस। समझ रहे हो, इक्वेटोरियल मतलब सेंटर से ऐसे किनारे तक जाना है। इक्वेटर क्या होता है, अर्थ के सेंटर से जो एक लाइन पास करती है उसे आप कहते हो इक्वेटोरियल लाइन। तो सेंटर से यहां तक जाना इक्वेटर, सेंटर से यहां तक आना pole, polar radius, equatorial radius. अगर अर्थ आपके पास स्फीयर होता तो जो फासला ये था वही फासला ये होता। अभी अर्थ स्फीयर नहीं है, ये, ये है आपके पास। अगर अर्थ स्फीयर होता, अगर अर्थ स्फीयर होता तो ये होता। अर्थ स्फीयर नहीं है, अर्थ ऐसा है। इसको आप इलिप्टिकल ऑर्बिट भी कहते हो। क्या कहते हो, इलिप्टिकल ऑर्बिट। आसान भाषा में बात करें तो अर्थ आलू जैसा है। अर्थ कैसा है भाई लोग, अर्थ आलू जैसा है, अर्थ आलू जैसा है, सही है। अब अगर मैं फैक्चुअल बात बताऊं तो अगर अर्थ स्फीयर होता और अभी नहीं है तो इनके दरमियान में जो डिफरेंस है रेडियस का वो कितना है, 21 किलोमीटर का फर्क है तकरीबन। यानी कि आप यहां से पोल तक जाने में जो फासला कवर करोगे, यहां से इक्वेटर तक जाने में आपको 21 किलोमीटर एडिशनल फासला कवर करना पड़ेगा। इसकी वजह से क्या होता है, इक्वेटर पे जी का वैल्यू कुछ और है, पोल पे जी का वैल्यू कुछ और है। क्यों भाई? अभी आपने पढ़ा था जो जी का वैल्यू है that is G M E divided by R E का स्क्वायर। ये क्या है, सेंटर से उस पॉइंट तक का फासला जहां पे जी निकालना है। जब इक्वेटर पे जाएंगे तो सेंटर से इक्वेटर तक का जो फासला है आपके पास वो ज्यादा है, और सेंटर से पोल तक का जो फासला है वो क्या है, कम है। तो इसका रिलेशन कैसा है, इनवर्स है। तो जब इक्वेटर तक का फासला ज्यादा होगा तो इक्वेटर पे Gravitational Acceleration क्या होगी, कम होगी, और पोल पे Gravitational Acceleration क्या होगी, ज्यादा होगी। तो अगर आप इनका डिफरेंस भी देखोगे ना, इनका डिफरेंस, तो इनका डिफरेंस तकरीबन तकरीबन 0.02 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के बराबर होता हैगा। ठीक है, क्लियर हो गया। तो इक्वेटोरियल रेडियस बड़ा है इसलिए यहां पे जी का वैल्यू ज्यादा है, यहां पे कम है। सर इससे क्या फर्क पड़ता है? फर्क ये पड़ता है कि मेरा बेटा जो वेट है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी है, W equals M G, ये किस पर डिपेंड करता है, ग्रेविटी पर डिपेंड करता है। तो अगर आपके पास पोल के ऊपर ग्रेविटेशनल पुल ज्यादा, Gravitational Acceleration ज्यादा है, तो अगर एक बंदा पोल पे होगा और वही बंदा जब इक्वेटर पे आएगा तो उसका वेट क्या होगा, अलग अलग। इक्वेटर पे वेट क्या होगा, कम होगा, पोल पे वेट क्या होगा, ज्यादा होगा। ठीक है, और इसका इससे रिलेशन क्या है, डायरेक्ट है। अगर मैं आपको इसका भी एक सवाल करा दूं, मान लो मैं कहता हूं कि मून के सरफेस के ऊपर जो Gravitational Acceleration का वैल्यू है वो वन बाय सिक्स है, जो अर्थ पे होता है उसके मुकाबले में क्या है, वन बाय सिक्स है। एक बंदा है उसका वेट, एक बंदा है उसका वेट अर्थ के सरफेस के ऊपर है 600 न्यूटन। वेट क्या है, वो ताकत जिससे अर्थ किसी बॉडी को अपने सेंटर की तरफ पुल करती है। अर्थ पे बंदे का वेट कितना है, 600 न्यूटन। आपने बताना है बंदे का वजन चांद पे क्या होगा। समझ आ गई, सिंपल सा क्वेश्चन है इस टॉपिक से। मैं फिर रिपीट कर देता हूं। देखो भाई, अर्थ अगर स्फीयर होता तो सेंटर से इक्वेटर, सेंटर से पोल तक जाने का फासला एक बराबर होता तो जी दोनों जगह पे सेम होता। अभी ऐसा नहीं है, अर्थ ऐसा है, आलू जैसा है, तो सेंटर से इक्वेटर तक जाना ज्यादा लंबा पड़ता है, यहां तक जाना छोटा पड़ता है, और जी डिपेंड करता है distance from the centre of earth पे। तो जब आर ई आपके पास ज्यादा है तो इस पॉइंट पे जी कम हो जाएगा क्योंकि इनवर्स रिलेशन है। तो हमने यही देखा, जब जी कम हो रहा है तो वेट एट द इक्वेटर क्या हो रहा है आपके पास, वेट एट द इक्वेटर कम हो रहा है और वेट एट द पोल्स क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। तो जो एक बंदा इक्वेटर से पोल पे जाएगा उसे लगेगा उसका वेट बढ़ गया है, अर्थ उस पर ज्यादा फोर्स लगा रही है। पॉइंट समझ आ गई? <clears throat> ठीक है। अच्छा, अब मैंने आपको सवाल क्या दिया, Gravitational acceleration on the surface of moon क्या है? One by six that on the surface of earth. तो अगर एक बंदा जिसका वजन 600 न्यूटन था अर्थ के सरफेस पे, वो चाँद पे जाएगा तो उसका वेट क्या होगा? तो रिलेशन नजर आ रहा है W इक्वल्स एम जी। तो भैया चाँद के सरफेस के ऊपर जो वजन आप निकालोगे तो उसके लिए चाँद के सरफेस की Gravitational Acceleration आएगी। आपको नजर आ रहा है रिलेशन कैसा है यहां पे W और g का, डायरेक्ट है। मास तो कांस्टेंट है ना। मास क्या होता है कि बॉडी के अंदर कितना माल मवाद मौजूद है, बॉडी के अंदर जो भी कुछ होता है उस सबको ऐड करने में मास बनता है। जैसे बोन्स है, ब्लड है, ऑर्गन्स है, सबका मास जोड़ोगे तो बॉडी का मास आ जाएगा। अगर कोई बंदा अर्थ से चाँद पे जा रहा है तो उसका मास चेंज नहीं होगा। ऐसे थोड़ी है खुशी में 2 लीटर खून बढ़ गया वहां जाके, मास तो उतना ही रहेगा। पॉइंट समझ में आ रहा है? तो मास तो कांस्टेंट है। तो बनेगा W1 divided by W2 will be equal to G1 divided by G2। अब अर्थ का वेट कितना है? अर्थ के ऊपर बंदे का वेट है 600, आपको निकालना कहां पे है? चाँद पे निकालना है। अर्थ की Gravitational Acceleration कितनी है? जी के बराबर है, नहीं पता आपको, जी के बराबर है। चाँद की Gravitational Acceleration कितनी है? One by six times of g. G से जी क्या हो गया? मर गया। ये 6 पलटेगा तो ऊपर आ जाएगा, ये हो गया 6। इसको वहां ले जाओ, उसको यहां ले आओ। तो जनाब 600 divided by 6 will be equal to weight of the person on the moon. Solve करेंगे तो क्या आता है आपके पास? 100 न्यूटन। यानी कि जिस बंदे का वजन यहां पे 600 न्यूटन है, उस बंदे का वजन वहां पे जाके क्या होगा? 100 न्यूटन। यानी कि वो ताकत जिससे अर्थ पुल कर रहा था बंदे को, अगर वो यहां पे 600 न्यूटन है तो वहां पे जाके जो उसे चाँद पुल करेगा अपने सेंटर की तरफ बुलाने के लिए, वो कितना होगा? 100 न्यूटन। क्लियर हो गया? तो अगर किसी का वजन ज्यादा है तो वो रनिंग करने के बजाय चाँद पे शिफ्ट हो जाए। ठीक है भैया, तो ये हमारे पास था पूरा concept variation in the value of g. उम्मीद है आपको सारा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा और सारे कॉन्सेप्ट की दबाकर फील आ गई होगी।